तो आ, आज हम लोग पढ़ रहे हैं रेस और वो भी उसमें हम लोग पढ़ेंगे लीनियर और सर्कुलर दोनों टाइप के ट्रैक। तो पहले कुछ क्वेश्चन मतलब कॉन्सेप्ट्स देखेंगे फिर उसके बाद क्वेश्चंस देखेंगे ठीक है? क्योंकि कंसेप्ट बहुत ज्यादा जरूरी है और कंसेप्ट से ही सारे क्वेश्चंस हमारे होते हैं। डन ओके चलो तो स्टार्ट करते हैं पहले कुछ टर्मिनोलॉजी से कुछ पॉइंट से जो कि काफी ज्यादा जरूरी है और वो क्या है। पहले स्टार्ट करेंगे लीनियर रेस ओके तो लीनियर रेस में क्या क्या हमारे पास टर्मिनोलॉजी होना चाहिए और क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है जो कि हमें आ, सीखना है। एक्चुअल में ये टीएसडी यानी स्पीड टाइम डिस्टेंस का ही ये हमारा क्या है पार्ट है। जो स्पीड टाइम डिस्टेंस में हमारी आ, एक जो फॉर्मूला है वो तो फॉर्मूला इसमें लगेगा ही लगेगा और साथ में जो मैंने प्रॉपर्टी उसमें आपको पढ़ाई हुई है जैसे डिस्टेंस अगर हमारी क्या होती है कांस्टेंट होती है तो स्पीड का रेशियो जो होता है टाइम का रेशियो जस्ट क्या हो जाता है अपोजिट हो जाता है। टाइम कांस्टेंट होता है तो स्पीड और डिस्टेंस का रेशियो सेम होता है, स्पीड अगर कांस्टेंट होती है तो डिस्टेंस और टाइम का रेशियो सेम होता है। ये सारी चीजें हम लोग ने पढ़ी है ना, तो इसका भी काफी यूज होता है इसमें। रेस वाले कंसेप्ट क्वेश्चंस में सबसे ज्यादा यूज जो होता है वो इसी चीज का होता है, डिस्टेंस कांस्टेंट वाला। अब ये क्यों होता है उसका रीजन जानते हो आप? ये इसलिए होता है क्योंकि अगर मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूं, this is starting line या starting point and this is finish line, ठीक है। अब यहाँ से अगर स्टार्ट कर रहे हैं ए बंदा या बी बंदा और साथ में सी बंदा, तो कोई तो जीतेगा यानी यहाँ तक पहुँचना है, और बी अगर हारा है यानी यहाँ तक पहुंचेगा, लेकिन उसको कवर तो इतना ही करना था। तो यहाँ पे डिस्टेंस सारे लोगों के लिए जो स्टार्टिंग एंड फिनिशिंग पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस है ना, वो जो ट्रैक है वो सभी के लिए बराबर होता है ना, तो कहीं ना कहीं डिस्टेंस कांस्टेंट हो जाती है। एक इसका हिडन मीनिंग ये भी तो निकलता है, रेसिंग ट्रैक का हिडन मीनिंग यही तो है, है ना, कि अगर मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे मेरी फिनिशिंग लाइन है तो इसमें हिडन जो पॉइंट है वो यही तो है कि सारे बंदे यहीं से स्टार्ट करके यहीं तो पहुँचना चाहते हैं, यानी डिस्टेंस उनके लिए सारे लोगों के लिए सेम ही है ना, सेम बोले तो कांस्टेंट ही तो है डिस्टेंस, बुझे? तो ये पॉइंट का इसमें काफी यूज होता है, इसलिए मैंने पहले बता दिया आपको। और बाकी एक चीज तो आपको पता ही है क्या, कि distance is equals to speed into time. ये तो भाई बिल्कुल ऐसी बात हो गई ना कि लाइक इसके बिना तो कुछ हो भी नहीं सकता, है ना। तो ये चीज तो पहले हम लोग लीनियर पढ़ेंगे। लीनियर का कंसेप्ट थोड़ा सा अलग है और सर्कुलर का कंसेप्ट अलग है। सर्कुलर में जो चीजें लगती हैं वो मैं सर्कुलर जब पढ़ाऊँगा तब मैं बताऊँगा, अभी इसी सेशन में है लीनियर रेस और सर्कुलर दोनों ही इसी में मैंने लिए हैं, ठीक है। तो पहले कुछ टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं हम लोग।
जो कि रिलेटेड है हमारी रेस से, और ये जो लगेंगी ये हमारी सर्कुलर में भी और लीनियर में दोनों में लगेंगी, तो ये दोनों की कंबाइंड है। जहाँ पे भी यूज हमें जिस चीज का होगा उस चीज का हम लोग यूज कर लेंगे, ठीक है। तो जो क्वेश्चन बनते हैं वो कुछ स्टेटमेंट ऐसे ही आते हैं जो येलो कलर से आपके पास लिखे हैं। तो this is basically point first, point two, point three and point four. तो चार पॉइंट, चार नहीं पांच पॉइंट है, हाँ ये पांच पॉइंट के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे और इसी के ऊपर ही क्वेश्चन बनते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। अब पहला पॉइंट जो येलो कलर से हेडिंग है ना, उसको देखिए क्या लिखा है, A gives B a start of X metre. माने कि ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ओके, ये स्टार्टिंग लाइन है और ये हमारी फिनिशिंग लाइन है, ये पूरा ट्रैक है हमारा, ओके, ये पूरा ट्रैक है। तो ए ने बोला क्या बी से कि मैं तो भाई भागूंगा स्टार्टिंग पॉइंट से, तुम थोड़ा सा आगे से भागो। कहां से भागो? मेरे से एक्स मीटर आगे से भागो, है ना। तो ए यहाँ पे दौड़ेगा यहां से और बी दौड़ेगा यहां से। समझ में आ रही है चीजें? क्योंकि उसने इस, इसको एक स्टार्ट दे दिया। जैसे हम लोग छोटे भाई बहनों को नहीं देते हैं कि भाई तुम थोड़ा सा आगे से भागो, मैं पीछे से भागूंगा। अब इसने इसको स्टार्ट तो दे दिया। This statement implies that while A starts the race from starting point whereas B start 10 meter ahead of A, है ना। मतलब कि मान के चलो कि यार अगर वो 10 मीटर अहेड ऑफ ए से अगर भाग रहा है to cover a 100 metre race in this case, so A will have to cover 100 metre while B will have to cover only 100 minus X, बोले तो 100 माइनस 10 यानी कि 90 मीटर। बुझे? अब ये जो 10 मीटर अहेड है ना, इसको मैंने यहाँ पे रख के बता दिया। तो ए जो डिस्टेंस कवर कर रहा है वो कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है? 100 की। और बी जो डिस्टेंस कवर कर रहा है वो कितनी कर रहा है? 90 की। समझ में आ रहा है? क्लियर हुआ? तो ए के लिए जो एक्चुअल में रेस हो गई वो 100 मीटर की है और बी के लिए जो रेस हो गई वो 90 मीटर की है। गॉट it? समझ में आया ना? है ना? मुझे बताते जाइएगा आप लोग जो भी मैं बता रहा हूं इधर पे। तो एक तरह से ये मैंने आपको बता दिया। अब एक्चुअल में इसमें क्या हो रहा है ना, इसमें एक हिडन मीनिंग है, इसके अंदर एक चीजें छुपी है, उस चीज को मैं समझाना चाहता हूँ कि जब ए यहां से स्टार्ट कर रहा था तो 100 मीटर यानी कि यहां पे पहुंचा, है ना, और बी 90 मीटर दौड़ा और यहां पहुंचा, यानी कि दोनों यहां पहुंच गए ना, दोनों फिनिशिंग लाइन तक पहुंच गए। अब कौन जीता कौन हारा ये तो नहीं बताया इधर पे कि ए हमारा विनर है या बी हमारा विनर है, इसके बारे में चर्चा नहीं करी। इसके बारे में चर्चा होगी जब क्वेश्चन बनते हैं। तो ये हमारे इतने टाइप के केस, कितने टाइप के केस होते हैं रेस में, वो केस बता रहा हूं मैं अभी आपको। तो पहला केस तो ये हो गया कि अगर ए बी को कुछ स्टार्ट देता है एक्स मीटर का, that means what कि ए भागेगा हमारा 100 मीटर का एक पूरा पाथ है मान के चलो, तो ए पूरा 100 मीटर भागेगा जबकि बी जो है वो 100 माइनस एक्स मीटर भागेगा। क्लियर हुआ? अच्छा, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। आगे हमको क्या दिया गया है, एक, एक और हमारे पास पॉइंट है, उसमें क्या दिया गया है कि A beats B by X metre. अभी देखो ए ने बी को क्या दिया था, स्टार्ट दिया था, ए ने बी को स्टार्ट दिया था, एक बोला था कि यार तुम एक्स मीटर आगे से भागो, ठीक है। लेकिन अब ए ने क्या कर दिया, बी को एक्स मीटर से हरा दिया, यानी बीट कर दिया। तो वही हमारा जो डायग्राम है ना वही बनेगा, this is starting point and this is finishing point. तो यहाँ से ए भाग रहा है, यहाँ से बी भाग रहा है, ठीक है। लेकिन ए ने बी को कितने मीटर से हरा दिया, एक्स मीटर से। यानी जब ए पूरा 100 मीटर यहाँ पे पहुँच गया था ए, तो बी कहीं ना कहीं यहाँ पीछे रह गया था, तभी तो ये हारेगा। That means what कि ए की स्पीड जो है वो बी की स्पीड से ज्यादा है। ये हिडन मीनिंग निकल के आती है या नहीं? मतलब भागे तो दोनों वहीं से थे। अब ये जो कंडीशन होती है ना, इसमें हमारा सेम टाइम का वो निकल के आता है फीलिंग। अब क्यों सेम टाइम का, थोड़ा सा मैं डेफिनेशन पढ़ के बताता हूँ तो आपको क्लियरली समझ में आएगा। This statement implies that in the same time while A reach the winning point whereas B is behind A by X meter, है ना। तो एक्स मीटर या फिर कोई भी मैं बोल देता हूँ, 5 मीटर बोल दिया है। To cover the 100, uh, meter race in this case A has to cover 100 meter while B has to cover, uh, B has covered only 100 minus X बोले तो 95। यानी ए ने पूरा कवर किया है 100 मीटर, जबकि बी ने कवर किया है, ये 5 मीटर से हरा है ना उसको, तो 95 मीटर ओनली। तो ये केस हमको निकल के आता है कि अगर ए पूरा 100 मीटर भाग रहा है और एक्स मीटर से अगर इसे हरा रहा है तो ये वाली डिस्टेंस ही तो सिर्फ एक्स है, तो बी ने कितना कवर किया है, 100 माइनस एक्स ही डिस्टेंस कवर किया है। जबकि यहाँ पे क्या, यहाँ भी तो बी जो 100 माइनस एक्स कर रहा है, लेकिन ये फिनिशिंग पॉइंट पे पहुँच रहे हैं, जबकि यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ पे स्टार्ट तो वो लोग साथ में ही, यानी स्टार्टिंग वाली पॉइंट से करेंगे, लेकिन ए उसको हरा देता है एक्स मीटर से, यानी कुछ डिस्टेंस से। समझ में आ रहा है? ठीक है, क्लियर है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? Okay, very nice. तो अभी हम लोग ने देखा कि एक्स मीटर का यानी कुछ डिस्टेंस का इसने क्या दिया, उसे एक स्टार्ट दिया और यहाँ पे किसी डिस्टेंस से उसने उसको हरा दिया, है ना। तो अभी दोनों ही पॉइंट में हमारी डिस्टेंस वाली बात हुई है ना। अब एक चीज और होती है, देखो कोई भी अगर दो रेसर हैं या दो रनर हैं तो वो क्या कर सकते हैं, अगर जैसे मान के चलो एक रनर है ए और एक रनर है बी, तो या तो वो उसे पीछे छोड़ दे यानी डिस्टेंस से हरा सकता है, है ना, या तो वो उसे डिस्टेंस से हरा सकता है, या फिर वो उसे टाइम से भी तो हरा सकता है कि वो पहले पहुँच गया ये बाद में पहुँचा, टाइम से भी तो हरा सकता है। तो देखो अब बात आ जाती है हमारी टाइम की कि A can give, uh, B, one second किसी का कॉल आ रहा है, चलो नहीं आ रहा है। A can give B I start of T minute. अगर ए जो है वो बी को टी मिनट का स्टार्ट दे दे, that means what कि यही हमारा डायग्राम बनेगा, this is starting point and this is finishing point.
अब ए तो यहाँ से बोलेगा, मतलब यहीं से वैसे तो यहीं से भागना चाहिए, लेकिन ए क्या करता है, ए बी को कुछ मिनट दे देता है कि भाई इतने मिनट तुम भाग लो, है ना, इतने मिनट या इतने सेकंड। ये टी मिनट्स भी हो सकते हैं और टी सेकंड्स भी हो सकते हैं। तो इंडिविजुअली हम लोग एक टाइम की यूनिट लेके बैठे हैं अंदर पे, ठीक है। सो ए ने बी से बोला कि भाई तुम टी मिनट तक भाग लो। अब टी मिनट तक वो भागा तो टी मिनट तक यहाँ पहुँच गया। अब इसके लिए इसकी स्पीड जरूरत है, स्पीड होगी तभी तो उसमें मल्टीप्लाई टाइम का कराएँगे तब तो डिस्टेंस पता पड़ेगी। तो टी मिनट तक यानी बी जब यहाँ पहुँच गया ना, तब ए ने भागना चालू किया, तब ए ने भागना चालू किया। अब जब ए भी भाग रहा है और बी भी भाग रहा है तो बी ने जो कवर किया है एक्चुअल में वो ये वाला डिस्टेंस कवर किया, क्योंकि इतने का तो उसको स्टार्ट मिल गया था, है ना। So this statement implies that A will start T minute after B start from the starting point. Both A and B will reach the finishing point at the same time. और तब भी अगर ये दोनों सेम टाइम पे यहाँ पहुँचते हैं, सेम टाइम पे अगर यहाँ पे ये पहुँच जाते हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, एक केस हमारा ये भी होता है, ठीक है। तो ए बी को क्या कर सकता है, ए बी को कुछ डिस्टेंस का स्टार्ट भी दे सकता है और कुछ टाइम का भी स्टार्ट दे सकता है, तो दोनों चीजें अलग-अलग हैं, ठीक है। और ए ने जैसे बी को यहाँ पे कुछ मीटर से हराया था, किसी ना किसी डिस्टेंस से हराया था, तो वो किसी ना किसी टाइम से भी हरा सकता है। जैसे A gives B X metre and T minutes. अब दोनों की दोनों क्या हो गए, कॉम्बिनेशन हो गए। क्या कॉम्बिनेशन हो गए? अभी आप बोलोगे कि सर वो कुछ ना कुछ टाइम से हरा भी तो सकता है, कैसे? जैसे ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये फिनिशिंग पॉइंट है। अब ए जब यहाँ पहुँच गया तो वो जल्दी पहुँच गया और बी तब तक यहीं पहुँच पाया था। तो कहीं ना कहीं ये कंडीशन वही है ना कि बी जो है उस समय किसी ना किसी डिस्टेंस से पीछे रह गया है। तो ये जो डिस्टेंस वाला पोर्शन है, ये जो डिस्टेंस वाला पॉइंट है और जो टाइम वाला मैं बता रहा हूँ ना, कितने टाइम से ए ने बी को हराया, वो दोनों सेम ही कंडीशन पैदा कर देते हैं। गॉट it, है ना। तो तीन पॉइंट्स हो गए हमारे, तीन केस हो गए, तीन केस से हमारे क्वेश्चन बन सकते हैं। चौथा केस जो है वो कॉम्बिनेशन है डिस्टेंस एंड टाइम का। अब ए क्या कर रहा है, ए बी को एक्स मीटर का क्या देता है, एक स्टार्ट देता है और साथ ही साथ में टी मिनट का भी स्टार्ट देता है। जैसे ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ये फिनिशिंग पॉइंट है, तो ए यहाँ पे है, बी से बोला कि भाई तुम एक्स मिनट तक भाग लो। कब तक भाग लो, एक्स मिनट का मैंने तुमको स्टार्ट दे दिया है और साथ ही साथ में टी मिनट का। कैसे समझेंगे उसके लिए डेफिनेशन पढ़ते हैं। This statement implies that A and B start from the starting point at the same instant. Instant यानी कि सेम टाइम पे वो लोग क्या करते हैं, उसी क्षण में वो लोग स्टार्ट करते हैं। यानी इन्होंने स्टार्ट तो साथ में कर दिया, इन्होंने स्टार्ट सेम टाइम पे कर दिया, लेकिन उसके बाद क्या कहानी हुई वो देखते हैं। But while A reach the finishing point, B is behind by X metre. तो जब ए हमारा फिनिशिंग पॉइंट पे पहुँच गया था तो बी हमारा एक्स मीटर बिहाइंड था, ठीक है, एक्स मीटर बिहाइंड। तो बहुत ध्यान से सुनना, सबसे परफेक्ट जो क्वेश्चन बनता है।
ना, और कोई जो इसे इस टाइप के क्वेश्चन को जो हिला नहीं पाते हैं उनको ये सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। अब ये एक्स मीटर पीछे रह गया, अब हुआ क्या, B takes T minutes compare to A to complete the race. अब बी को ये जो एक्स मीटर है ना, इसको कंप्लीट करने के लिए टी मिनट लगते हैं। ये वाली डिस्टेंस को कवर करने के लिए बी को इतना मिनट लगता है, तो क्या मैं इसकी स्पीड नहीं निकाल सकता हूं? तो यहां से बी की स्पीड कितनी आ जाएगी, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी इतना मीटर पर मिनट। अगर टी मिनट में है तो मिनट और सेकंड में है तो सेकंड। यहां से सीधी निकलती है बी की स्पीड। ये वाला पॉइंट इसलिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। So B covers remaining x metre in extra T minute. जो उसने एक्स्ट्रा टी मिनट दिया था ना ए ने, उतने में वो उसको कवर कर लेगा। So this, uh, gives, this gives the speed of B as x upon T. Clear हुआ ना ये चीज, ये पॉइंट ये वाला क्लियर हुआ या नहीं? तो जब भी ए जो है वो बी को एक्स मीटर और टी मिनट्स यानी दोनों का साथ में अगर वो उसको स्टार्ट देता है, तो इसका मतलब क्या है कि ए जब फिनिशिंग पॉइंट पे पहुंच जाएगा तो बी कहीं ना कहीं उससे एक्स मीटर पीछे रह जाएगा। और ये जो एक्स मीटर पीछे रह गई या जो ये एक्स मीटर की जो डिस्टेंस है, इसको कवर करने के लिए क्या टाइम दिया गया था उसको, जो भी टाइम दिया गया था उसमें ही ये एक्स मीटर कवर करेगा। तो डिस्टेंस हमारे पास है, टाइम हमारे पास है, तो स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो हम यहां से बी की स्पीड निकाल लेंगे दोस्त। क्लियर हुआ क्या? बताइए फटाफट से जल्दी। Is that clear? अगर टाइम का स्टार्ट इनिशियली दे, देखो टाइम का स्टार्ट जब भी इस टाइप के केस के क्वेश्चन बनेंगे ना, जब भी ऐसा कॉम्बिनेशन वाला क्वेश्चन बनेगा ना, उसकी लैंग्वेज आपको ऐसे ही सेट करके दी गई होगी कि आपको वो एक्स मीटर से, मतलब बी जो है वो एक्स मीटर से हारेगा और जो हारेगा वो उतने समय में उसको कवर कर सकता है जो उसको टाइम मिला है। अब इसका क्वेश्चन जब हम करेंगे तो डेफिनेटली आपको ये चीज समझ में आ जाएगी। इनिशियली हम टी टाइम नहीं दे सकते उसको। ऐसे केस में जब भी कॉम्बो देगा ना वो, यानी कुछ डिस्टेंस का एंड कुछ टाइम का अगर वो उसको देगा ना स्टार्ट, तो वो क्वेश्चन हमेशा इसी केस पे बनेगा। मैंने बना, बताया ना आपको, ये चार टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इसी चार टाइप में पूरी हमारी रेस जो है वो खत्म हो जाती है। एक पहला टाइप जो बनेगा वो ऐसा बनेगा, दूसरा टाइप हमारा ऐसा बनेगा, तीसरा टाइप हमारा ऐसा और चौथा टाइप हमारा ऐसा बनेगा। लेकिन इसको करने की अभी आपको अप्रोच नहीं पता है, अभी सिर्फ आपको पता है कि क्वेश्चन ऐसे बनते हैं, इसका फिगर, इसका डायग्राम ऐसा बनेगा, बट क्वेश्चन करेंगे कैसे हम, वो हम लोग क्वेश्चन में देखेंगे। ठीक है, यहां से आपको सिर्फ एक सेंस पता पड़ गया कि कितने टाइप के क्वेश्चन हमारे पास बन सकते हैं, ये इसके केसेस हैं। अब एक आता है हमारे पास डेड हीट। अब डेड हीट क्या होता है? A dead heat situation, sorry, dead heat situation is when all participants reach the finishing point at the same instant of time. Dead heat situation कौन सी होती है? डेड हीट में क्या होता है कि जैसे मान के चलो चार पार्टिसिपेंट्स हैं ए बी सी डी, है ना, ये चार पार्टिसिपेंट्स है, ये स्टार्टिंग लाइन है और ये हमारी क्या है, एंड यानी फिनिशिंग लाइन है। तो फिनिशिंग लाइन पे यानी फिनिशिंग पॉइंट पे सारे के सारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो इकट्ठे पहुँच जाते हैं, उसी टाइम पे पहुँच जाते हैं जिस टाइम पे ए पहुँचा, जस्ट उसी टाइम पे बी पहुँचा, उसी टाइम पे सी और उसी टाइम पे सी डी पहुँच गया। तो ऐसे केस को बोलते हैं हम लोग डेड हीट। अब इस टाइप के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं वो भी कंडीशन हमारे पास आएगी। अब एक्चुअल में ये सिर्फ और सिर्फ इसकी डेफिनेशन है कि डेड हीट होता क्या है। अगर हमें ये नहीं पता होगा कि डेड हीट है क्या तो हम उस टाइप का क्वेश्चन कर भी नहीं पाएँगे। डेड हीट मींस कि अगर सारे के सारे जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो सेम टाइम पे फिनिशिंग पॉइंट पे या फिनिशिंग लाइन पे पहुँच जाए, ये हमारा डेड हीट होता है। तो कहीं भी क्वेश्चन में अगर ये चीज यूज की जाएगी तो उसका मतलब सीधा सीधा ये निकलेगा कि ये सारे के सारे जो बंदे हैं वो सेम टाइम पे पहुँच रहे हैं वहाँ पे। अब किस, किसने किसको कितना स्टार्ट दिया I don't know, लेकिन डेड हीट वर्ड अगर वहाँ पे यूज कर लिया गया है तो वो सेम टाइम पे फिनिशिंग पॉइंट पे या फिनिशिंग लाइन पे पहुँचने वाले हैं। ओके, <clears throat> clear है? अब देखो अभी छोटा मोटा क्लियर हुआ होगा, अभी सिर्फ हमने केस समझे हैं इसके, है ना। अभी हम इसके क्वेश्चन समझते हैं। तो क्वेश्चन पे आता हूँ मैं, क्वेश्चन क्या है इसके। तो पहला क्वेश्चन देखो मैं पढ़ता हूँ, बहुत ध्यान से समझना, बिल्कुल फोकस करना है इधर पे जो भी लिखा है और जैसा भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखो in a race, in a 50 metre race, तो जो ट्रैक है वो 50 मीटर का है ना, so in a 50 metre race यानी कि this is starting point, so this is finishing point. Okay, ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये फिनिशिंग पॉइंट हो गया, और यहाँ की जो डिस्टेंस है ये कितनी डिस्टेंस है, 50 मीटर की ये डिस्टेंस है। डायग्राम बनाते चलोगे, डायग्राम सीखते चलोगे, डायग्राम के यूज से, मतलब डायग्राम के क्या बोलते हैं यार उसको, मैं वर्ड ही भूल गया। हाँ डायग्राम <laughs> क्या था वो, डायग्राम के साथ, डायग्राम के अकॉर्डिंग, हाँ जो भी है, मतलब डायग्राम के अकॉर्डिंग, डायग्राम की, हाँ यार हेल्प से, हेल्प है वो वर्ड ही नहीं आ रहा था मेरे दिमाग में। डायग्राम की हेल्प से या डायग्राम के थ्रू अगर आप इस चीज को करोगे तो हमेशा ये चीज आपकी सही होगी। आप कुछ भी अगर इसमें अनुमान लगा के करोगे तो आपकी कभी भी ये चीज सही तो होगी, लेकिन वही है कि कंफ्यूजन बना रहेगा हमेशा के लिए, है ना। सो इन अ 50 मीटर रेस, तो 50 मीटर की रेस है, यानी स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग लाइन और फिनिशिंग लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है वो 50 मीटर है, simple. A can give a start of 5 metre to B, तो ए ने बी को 5 मीटर का स्टार्ट दे दिया। अब मान के चलो कि ए यहाँ से दौड़ेगा और बी यहाँ से दौड़ेगा, यानी कि 5 मीटर का ये स्टार्ट है। तो बी कितना कवर करेगा भाई, बी के लिए जो रेस का ट्रैक हो गया 45 मिनट का हो गया, सॉरी 45 मीटर का हो गया या नहीं हो गया। बी के लिए जो ट्रैक बचा वो 45 मीटर का ही तो बचा, क्योंकि इसने 5 मीटर का इधर पे क्या दे दिया, स्टार्ट दे दिया ना बी को, है ना। And I start of 14 metre to C, और सी को इसने स्टार्ट दे दिया कितने का, 14 मीटर को, 14 मीटर का, यानी सी जो है सी लगभग लगभग यहाँ से दौड़ेगा, यहाँ से अब 14 मीटर का अगर स्टार्ट दे दिया इसको तो बचेगा कितना हमारे पास? 36 मीटर, है ना। तो 40 थोड़ा सा इधर बनाता हूँ मैं, 14 थोड़ा सा यहाँ तक बना दिया मैंने। तो यहाँ से लेके यहाँ तक सी यहाँ से स्टार्ट करेगा और सी के लिए जो रेसिंग, रेसिंग ट्रैक है वो सिर्फ और सिर्फ 36 मीटर का है। हाँ है ना, हैगा? क्लियर हो रहा है? तो ए ने अब ये पूरा ट्रैक हमारा कितने का था? 50 मीटर का था। ए ने बी को दिया 5 मीटर का स्टार्ट, और जबकि सी को दिया उसने कितने का? 14 मीटर का स्टार्ट। तो अब इंडिविजुअली हमें पता पड़ गया ए कितना भाग रहा है। ए के लिए जो रेसिंग ट्रैक है वो 50 मीटर का है, बी के लिए जो रेसिंग ट्रैक है वो हमारा थ-, अ, 45 मीटर का है, और सी के लिए जो रेसिंग ट्रैक है वो हमारा 36 मीटर का है। ये चीज समझ में आ गई, क्योंकि ये मैंने डायग्राम के थ्रू आपको बता दिया। अच्छा, अब देखो आगे क्या है। In the same race how much start B give to C. अब ये वाला बताओ, अब जैसे ही तुम पढ़ोगे ना तो सीधा इसका डिफरेंस निकाल लोगे, जबकि डिफरेंस वाली बात नहीं है इसमें, ना ना ना, बिल्कुल भी नहीं, इसमें डिफरेंस की कहानी नहीं होगी। क्या होगा फिर वो देखते हैं। तो इन द सेम रेस, इसी सेम रेस में how much start can B give to C, तो बी ने सी को कितना स्टार्ट दिया। तो उसके लिए जो डायग्राम है ना हमारा, ये एक अलग से डायग्राम बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? ये स्टार्टिंग पॉइंट है और ये फिनिशिंग पॉइंट है, ठीक है। बात किसकी हो रही है? बी एंड सी की हो रही है ना। अगर तो अगर क्वेश्चन में हमसे बी एंड सी की अगर बात हो रही है तो यहाँ पे बी यहाँ से स्टार्ट करेगा। अब तो बी कितना भागेगा? 50 मीटर, है ना। अगर बी और सी की बात हो रही है उसी सेम रेस में, तो बी कितना भागेगा? 50 मीटर। तो मुझे बताना है कि सी कितना भागेगा, क्योंकि कुछ ना कुछ तो स्टार्ट दे रहा है, तो सी कितना भागेगा हमें यही बताना है। और साथ में जो क्वेश्चन है वो है ये वाली डिस्टेंस कि सी को कितना स्टार्ट उसने दिया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं तीनों को देखता हूँ तो यहाँ पे मेरा जो बी और सी का रेशियो निकल रहा है डिस्टेंस का, वो बताना जरा मुझे। 45 रेशियो 36 निकल रहा है सर, यानी कि 5 रेशियो कितना निकल रहा है? 4 निकल रहा है। हाँ या ना, जल्दी से बताओ, हाँ या ना, मिल रहा है ना। अच्छा, अगर मैं इन्हीं दोनों की इंडिविजुअल बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे बी कितना मीटर भाग रहा है? 50 मीटर, यानी 5 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? 50 मीटर। तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? 40 मीटर। तो 4 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? सॉरी, 1 यूनिट की वैल्यू 10 मीटर, तो 4 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? 40 मीटर। यानी सी जो है वो कितना मीटर भाग रहा है? 40 मीटर। तो कितना इसको स्टार्ट मिल गया? 10 मीटर का। यही हमारा आंसर है। समझ में आया? यही हमारा आंसर है। This is the race, this is the race.
क्लियर हुआ? समझ में आ गया? बस यही करना है और कुछ नहीं करना है। तो एक्चुअल जो हमारी डिस्टेंस निकली थी, मतलब एक्चुअली जो क्वेश्चन में हमें दिया गया था, वहाँ से निकलेगा हमारा रेशियो, जिसके भी बीच में पूछा हो। ए ने सी को कितना स्टार्ट दिया था वो तो हमें क्वेश्चन में पता है, ए ने बी को कितना स्टार्ट दिया था वो भी हमें क्वेश्चन में पता है। तो बी ने कितना सी को स्टार्ट दिया ये हमसे पूछेगा वो, और अगर ये पूछेगा तो यहाँ से निकलेगा इनकी डिस्टेंस का रेशियो जो एक्चुअल में ये लोग दौड़ रहे थे। और अब अगर इंडिविजुअली सिर्फ इनकी बात हुई ना तो बी पूरा कवर करेगा, क्योंकि उसी सेम रेस में अगर मैं बी और सी को दौड़ाऊं तो बी कितना सी को स्टार्ट देगा, बुझे कितना स्टार्ट देगा, इतना स्टार्ट देगा। कैसे? बी को पूरी रेस कवर करवा दो, क्योंकि बी तो स्टार्ट दे रहा है ना सी को, और सी को थोड़ा सा आगे भागवा दो। तो इन दोनों का रेशियो देख लो भाई कितना निकला था अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन इनका रेशियो निकला था फाइव रेशियो फोर। अब बी अगर पूरा भाग रहा है तो फाइव यूनिट की वैल्यू फिफ्टी है तो फोर यूनिट की वैल्यू फोर्टी हो जाएगी, तो सी फोर्टी भागेगा। पूरा रेसिंग ट्रैक फिफ्टी का था, यानी स्टार्ट इसको मिल गया टेन का। यही हमारा आंसर है। इजी ना? क्लियर हुआ? अब ऐसे क्वेश्चन बनेंगे कम से कम पंद्रह से सोलह। जब आप खुद से प्रैक्टिस करोगे ना तो कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन सेम ऐसे ही मिल जाएँगे आपको, जहाँ से भी प्रैक्टिस करोगे सब में यही लगेगा। तो मैंने क्या बोला, दस क्वेश्चन करने से अच्छा एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझ लो। Got it? अगला क्वेश्चन देखिए। इन अ 500 मीटर रेस, एक 500 मीटर की रेस है, कितनी की? ये स्टार्टिंग पॉइंट रहा और ये फिनिशिंग पॉइंट रहा, और इसकी जो डिस्टेंस है ये कितनी है, 500 मीटर की। So in a 500 metre race A reach the final point in 28 second. तो ए को कितना टाइम लगता है, 28 second, and B reach in 35 second. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? By how much distance A does A beat B, यानी कि दोनों ने डिस्टेंस तो इक्वली कवर, कवर की है ना, दोनों ने डिस्टेंस इक्वली कवर की है, हाँ या ना, की है या नहीं की है? और जब डिस्टेंस हमारी क्या होती है, इक्वल होती है, सुनते जाना बहुत ध्यान से, जब डिस्टेंस इक्वल होती है तो हमारा जो रेशियो स्पीड का है और जो स्पीड जो हमारा टाइम का है वो जस्ट उल्टा हो जाता है। लेकिन ध्यान से अगर पढ़ोगे तो क्वेश्चन क्या पूछा है उसने, क्वेश्चन पूछा है by how much distance does A beat B, यानी ए ने बी को कितनी डिस्टेंस से हराया। That means what, कि ए तो यहाँ तक पहुँच गया लेकिन बी नहीं पहुँच पाया। बुझे? क्लियर हुआ? हाँ या ना? बी नहीं पहुँच पाया तभी तो वो हारेगा, यानी डिस्टेंस दोनों ने इक्वल नहीं करी है कवर। बुझे?
डिस्टेंस दोनों ने इक्वल कवर नहीं की है। कितने सेकंड से हार गया ये, कितने सेकंड से हार गया? इसने ये वाला पूरा ट्रैक कवर किया है कितने सेकंड में? 35 सेकंड्स में, 35 सॉरी 28 सेकंड में। देखो, in a 500 meter race, A reached the final point in 28 second and B reached in 35 second. माने कि ए हमारा पहुंचा है यहां तक कितने सेकंड में? 30 सॉरी 28 सेकंड में। और जबकि बी अगर यहां तक पहुंचता तो उसको 35 सेकंड लगते अगर बी पहुंचता तो, लेकिन बी यहां तक पहुंचा नहीं है, बी सिर्फ यहीं तक पहुंचा है। और जैसे ही उसने देखा कि मैं यहां तक पहुंचा हूं, ए ने फिनिश कर लिया, यानी बी भी यहां तक 28 सेकंड में ही पहुंचा होगा। बाकी 7 सेकंड इसको और मिल जाते ना तो बेचारा जीत जाता, इसको वो 7 सेकंड नहीं मिले बस, है ना, इसको वो 7 सेकंड नहीं मिले। क्लियर हो रहा है? बुझे? इसको वो 7 सेकंड नहीं मिले। अगर इसको ये 7 सेकंड मिल जाते तो इसका काम हो जाता। तो मुझे निकालना है कि बी ने जो डिस्टेंस कवर की है, यानी this much, ये वाली डिस्टेंस जो है बी ने जो कवर की है वो कितनी है, ये वाली वैल्यू मुझे निकालना है। तो मैं क्या करूंगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। ध्यान से कैसे समझोगे? सबसे पहले अगर मैं टोटल डिस्टेंस ले लूं, टोटल डिस्टेंस इसकी कितनी है 500। टोटल डिस्टेंस कितनी है इसकी 500। और बी अगर पूरा 35 सेकंड में इधर कवर कर रहा है तो बी की स्पीड आ जाएगी ना कितनी, 500 अपॉन 35। ये चीज मानते हो या नहीं? टोटल डिस्टेंस 500 मीटर और इसका टोटल टाइम कितना है, इतना सेकंड। तो यहां से बी की स्पीड आ जाएगी ना, बी की स्पीड आ जाएगी ना यहां से, क्योंकि इतने में तो वो कवर कर सकता है ना, इतने में पहुंच जाएगा। वो पहुंचा नहीं वो बात अलग है, लेकिन पहुंच तो जाता है इतने में। तो यही तो इसकी स्पीड है। 5 से this is 7 time, 5 से दिस इज 100 टाइम, कितना, ये इसकी स्पीड आ गई metre per second. This is the actual speed of B. अब मुझे बताना है कि बी की एक्चुअल स्पीड अगर ये है तो उसने 28 सेकंड में कितना कवर किया होगा, हाँ है ना। और दूसरी चीज, उसने ये वाला कितने में कवर किया होगा। तो क्वेश्चन क्या पूछा है ये पूछ लो बस, वही डिस्टेंस निकाल लेंगे हम लोग। तो देखो, by how much distance does A beat B. तो बी को अगर ए ने हराए तो किस डिस्टेंस से, इस डिस्टेंस से हराए ना, यही डिस्टेंस से हराए ना बी को ए ने। तो ये वाली डिस्टेंस है कितनी, तो बी इस वाली डिस्टेंस को 7 सेकंड में कवर कर सकता है दोस्त। बी की स्पीड कितनी है, डिस्टेंस निकालना है ना बी की, रिमेनिंग डिस्टेंस, बी की स्पीड कितनी है उसमें टाइम का मल्टीप्लाई करा दो। बी की स्पीड है सर 100 अपॉन 7, और ये कितने सेकंड में कर सकता है ये वाली डिस्टेंस कवर, 7 सेकंड में। 7 से 7 कट गया, 100 मीटर से हरा दिया इसने इसको, बुझे, 100 मीटर से हरा दिया इसने इसको। क्लियर हुआ?
डन। पहले पंद्रह लोग थे ज्वाइन, फिर एक धीरे से चौदह हुए, फिर धीरे से तेरह हुए, फिर धीरे से बारह हुए, फिर धीरे से ग्यारह हुए। रोज ही यही तो होता है। धीरे से दस भी होंगे, धीरे से नौ भी होंगे, आठ होंगे, सात होंगे, छह होंगे, पांच होंगे, सात, तीन, दो, एक। मैं अकेले ही बैठूंगा एक दिन इधर पे और मैं अपने आप को ही पढ़ा रहा हूँ। हम्म, काफी हास्यपद चीज है ना। चलो बढ़िया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये चीज क्लियर हो गई ना। इसी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं और इसी टाइप के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे, रेस के क्वेश्चन। बस ये होता है कंसेप्ट। अब जो हमने पहले पढ़ा था उसमें कोई कंसेप्ट इधर लग नहीं रहा है, because this is not concept, ये केसेस हैं। इस, इस टाइप से क्वेश्चन बनते हैं जिससे आप डायग्राम बनाओगे। इनको पढ़ के हमने डायग्राम बनाना सीखा है, इनको पढ़ के क्या सीखा है हमने, डायग्राम बनाना, है ना। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, यहां पे क्या दिया गया है, A runs four times as fast as B, यानी ए की स्पीड और बी की स्पीड का मैं रेशियो निकाल सकता हूं। अगर ए की स्पीड और बी की स्पीड मैं पूछूं तुमसे तो A runs four times as fast as B, अगर इसकी स्पीड एक्स है तो इसकी three x, sorry four x हो जाएगी, फोर टाइम फास्टर है ना। तो यहां से अगर मैं इनकी स्पीड का रेशियो निकालूं तो वो कितना आ जाएगा, फोर रेशियो वन आ जाएगा, हाँ या ना, फोर रेशियो वन। आगे देखते हैं, आगे क्या बोलता है, if A gives B I start of sixty metre. अब देखो एक रेसिंग ट्रैक तो बनाना पड़ेगा ना, उसके लिए एक रेसिंग ट्रैक बनाना पड़ेगा। This is starting line and this is finishing line, यानी ए जब यहां था तो बी जब यहां था, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस उस समय सिक्सटी मीटर थी। कितनी थी, सिक्सटी मीटर, क्योंकि ए ने बी को स्टार्ट दिया है ना, सिक्सटी मीटर का ही तो स्टार्ट दिया है। तो ए जब स्टार्टिंग पॉइंट पे था तो बी से बोला था कि भाई सिक्सटी मीटर आगे खड़े हो जाओ मेरे से, वो खड़ा हो गया चुपचाप से। आगे देखो, how far must the goal on the race course be so that A and B reach in the same time, at the same time. मतलब हमें बताना है कि रेसिंग ट्रैक की जो रेसिंग पूरा ट्रैक है उसकी लेंथ कितनी है, रेसिंग जो ट्रैक है उसकी लेंथ कितनी है जिससे कि जो दोनों बंदे हैं वो सेम टाइम पे पहुंच जाए। तो मैंने बोला रेसिंग ट्रैक जो है ना, ये रिमेनिंग जो डिस्टेंस है ना वो एक्स है, तो रेसिंग ट्रैक कितना हो जाएगा, सिक्सटी प्लस एक्स मीटर का, हाँ या ना।
बताइए फटाफट। तो रेसिंग ट्रैक कितने का हो जाएगा? सिक्सटी प्लस एक्स मीटर का हमारा हो जाएगा। तो अल्टीमेटली हमें एक्स की वैल्यू निकालना है। अब मुझे एक चीज बताना, अगर ये दोनों सेम टाइम पे यहाँ पहुँच रहे हैं तो ए यहाँ से यहाँ तक जितने टाइम में पहुँचा होगा उतने ही टाइम में बी भी हमारा यहाँ से यहाँ तक पहुँचा होगा, हाँ या ना? तो बी अगर यहाँ से यहाँ तक पहुँचा है तो कितनी डिस्टेंस चला है ये सर? एक्स की डिस्टेंस चला है। इसको मैं एस मान लेता हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन होगा। ये कितनी डिस्टेंस चला है? एक्स डिस्टेंस चला है। कितनी स्पीड से बताओ मुझे जल्दी से? सर एस की स्पीड से। उतने ही टाइम में ए सर चला है सिक्सटी प्लस एक्स। कितना चला है? सिक्सटी प्लस एक्स। कितने की स्पीड से? आप बोलोगे सर फोर एस की स्पीड से। हाँ या ना? मुझे तो जस्ट ये पता करना है बस, हाँ या ना, है ना? नाउ अब एस से एस कट जाएगा तो ये हो जाएगा four x is equals to sixty plus x, तो three x is equals to sixty, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? ट्वेंटी। यानी ये एक्स की वैल्यू अगर ट्वेंटी हो गई तो इसकी रेसिंग ट्रैक की वैल्यू कितनी हो जाएगी? एट्टी मीटर। इजी, खत्म कहानी। क्या दिक्कत है? ऐसे क्वेश्चन आते हैं रेसिंग में यार। तीनों क्वेश्चन अलग अलग थे, कोई भी क्वेश्चन आपको ऐसा लगा जो मैच कर रहा हो एक दूसरे से? लगा क्या ऐसा? नहीं लगा ना? आगे आ जाते हैं, लगना भी नहीं चाहिए। तीन क्वेश्चन पढ़ने का मतलब है कि हमने तीन अलग अलग कंसेप्ट सीख लिए, तीन अलग अलग टाइप के क्वेश्चन देख लिए। अब इसके ऊपर अगर मैं तुमको पंद्रह या बीस क्वेश्चन करा देता, पाँच क्वेश्चन पहले टॉपिक से, मतलब, मतलब पहले वाला जो क्वेश्चन था उस टाइप के, पाँच क्वेश्चन अगले टाइप के और पाँच क्वेश्चन ये तीसरे क्वेश्चन वाले, तो कराने को तो मैं करा सकता हूँ, वही वही चीजें होती रहेंगी। लेकिन यहाँ से आपको एक सर्टेन चीज पता पड़ेगी और ऐसे ही बनेंगे वो क्वेश्चन सारे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? In a ten kilometre race, एक टेन किलोमीटर की हमारी रेस है। अब ध्यान से सुनना, अब आए हैं क्वेश्चन बहुत तगड़े वाले। In a ten kilometre race ABC each running at uniform speed. Uniform speed यानी कि इनकी जो स्पीड है वो कभी भी कम या ज्यादा नहीं होगी। ए अगर अपनी स्पीड से टेन किलोमीटर पर आवर से भाग रहा है तो वो पूरी रेस में टेन किलोमीटर पर आवर से ही भागेगा। बी अगर किसी स्पीड से भाग रहा है तो वो उसी रेस से, उसी स्पीड से भागेगा पूरे ट्रैक पे, ठीक है। So in a race, in a ten kilometre race, एक टेन किलोमीटर की रेस मैं बना लेता हूँ पहले तो। So this is starting point and this is finishing point, okay. ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये फिनिशिंग पॉइंट हो गया। टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई इसकी? Ten kilometre, okay. आगे देखते हैं, यूनिफॉर्म स्पीड से ये लोग भागते हैं। Get the gold, silver and bronze medal respectively. Respectively का मतलब ए को मिलेगा गोल्ड क्योंकि ए की बात पहले हो रही है, बी को मिलेगा हमारा सिल्वर, क्योंकि बी की बी की बात सेकंड नंबर पे हो रही है और सी की बात हो रही है हमारी थर्ड पे, तो इसको मिलेगा हमें ब्रॉन्ज। और ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ये रिस्पेक्टिवली वर्ड दे दिया इसने। तो अब आपको पता है कि ए को अगर गोल्ड मिलेगा तो हंड्रेड परसेंट बात यह है कि वो फर्स्ट है। गोल्ड किसे मिलता है? जो फर्स्ट होता है। Silver second and bronze third. बुझे? यानी ए हमारा जो है वो फर्स्ट रहेगा, बी हमारा सेकंड रहेगा और सी जो है वो हमारा थर्ड रहेगा। बहुत बढ़िया। If A beats B by one kilometre and B beats C by one kilometre, then by how many metre does A beats C? अब क्वेश्चन नंबर टू जो है ना, क्वेश्चन नंबर टू जो, सॉरी क्वेश्चन नंबर वन जो हमने किया था उसमें क्या किया था कि ए ने बी को स्टार्ट दिया था पांच मीटर का और सी को स्टार्ट दिया था चौदह मीटर का। तो यहां पे क्वेश्चन में पूछ लिया था कि बी ने सी को कितना स्टार्ट दिया, जबकि ये क्वेश्चन क्या कहता है, थोड़ा सा अलग है बट है वही पैटर्न कि ए बी को हरा रहा है एक मीटर से और बी सी को हरा रहा है एक मीटर से, मतलब एक किलोमीटर एक किलोमीटर से। तो ये बताओ कि ए सी को कितने किलोमीटर से हराएगा। कहानी वही चल रही है सेम, कहानी तो वही चल रही है लेकिन थोड़ी सी अलग है। तो इसको थोड़ी सी अलग कहानी को हम लोग देखते हैं। पहले बात कर लेते हैं ए बी सी तीनों की। जब ए हमारा यहां पहुंच गया था ना, जब ए हमारा यहां पहुंच गया था, सुनना बहुत ध्यान से, यानी ए ने पूरा दस किलोमीटर जब भाग लिया था तो बी ने भागा था लगभग लगभग यहां तक। क्यों? क्योंकि ए ने बी को एक किलोमीटर से हराया है, यानी बी हमारा यहां तक भागा था, यानी कि नाइन किलोमीटर भागा था बी। करेक्ट है, ठीक है। And B beat C by one kilometre, और बी ने सी को एक किलोमीटर से हराया। तो अगर बी ने सी को एक किलोमीटर से हराया तो ये पूरा रेसिंग ट्रैक मैं बना लेता हूं टेन किलोमीटर का, नीचे को थोड़ा सा, तो सी हमारा यहां तक आया होगा एक किलोमीटर, यानी सी ने एट किलोमीटर भागा है, हाँ या ना? जल्दी से बताओ, हाँ या ना? ना, नहीं, बिल्कुल नहीं, गलत है ये। पूछो क्यों गलत है? क्योंकि बी तो जब हराएगा सी को जब बी फिनिशिंग लाइन पे पहुंच जाएगा, बी तो फिनिशिंग लाइन पे पहुंचा ही नहीं है, है ना? और फिर तो हम डायरेक्टली बता सकते हैं ना ए से कितना पीछे है, दो किलोमीटर है हमारा, तो आंसर आ गया। जबकि ऐसा नहीं है, बी को फिनिशिंग लाइन पे पहुंचाओ तो तब तो तुम उसको हराओगे, तब तो तुम उसको जिताओगे ना। ये टेन किलोमीटर हमारी डिस्टेंस है, ये तो रहेगी ट्रैक की, तुम पहले बी को फिनिशिंग लाइन पे तो पहुंचाओ। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक अलग फिगर बनाएंगे बी एंड सी के लिए, है ना। और बी एंड सी के लिए जो फिगर बनेगा उसमें स्टार्टिंग पॉइंट ये आएगा, फिनिशिंग पॉइंट ये आएगा, और रेस जो रहेगी पूरी दस किलोमीटर की रहेगी। लेकिन इसमें क्या केस होगा कि बी हमारा फिनिशिंग पॉइंट पे पहुंच जाएगा ना, तब सी हमारा इससे एक किलोमीटर पीछे रहेगा, यानी कि ये नाइन किलोमीटर ही भागेगा। गॉट it और नॉट? हाँ या ना?
बताओ जल्दी से, क्लियर है ना? चलो तो यहाँ से मुझे बताओ कि ए और बी की जो डिस्टेंस का रेशियो आ रहा है वो कितना आ रहा है। आप बोलोगे सर ए ने भागा है पूरा टेन किलोमीटर और बी ने भागा है सर नाइन किलोमीटर, तो टेन रेशियो नाइन। अच्छा मैं पूछता हूं यहाँ पे बी और सी का डिस्टेंस का रेशियो बताइएगा जरा, तो आप बोलोगे सर बी ने भागा है पूरा टेन किलोमीटर और सी ने भागा है नाइन किलोमीटर। अब मैं पूछूँगा भैया जरा बताना मुझे ए बी सी का तीनों का कंबाइंड रेशियो करके, तो सर आप बोलोगे यहाँ पे बी टेन है, यहाँ पे नाइन है, इस वाले में टेन से मल्टीप्लाई, इस वाले में नाइन से मल्टीप्लाई, तो जैसे ही टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा हंड्रेड, ये आ जाएगा आपका नाइनटी और ये आ जाएगा आपका यहाँ पे टेन से, नहीं नहीं नाइन से सही है, बी को बराबर करना है ना, तो नाइनटी एंड नाइनटी, और सी कितना आ जाएगा हमारा, सी आ जाएगा एट्टी वन। बुझे? अब क्वेश्चन में पूछा है कि how many metre does A beat C, तो ए ने सी को कितने मीटर से हराया। अब अगर ए सी को हराएगा तो ऑब्वियस सी बात है ए पूरा का पूरा जो भी डिस्टेंस है उसको कवर करेगा, है ना। तो ए कितनी कवर करेगा पूरी की पूरी डिस्टेंस, पूरा का पूरा ट्रैक जो कि है टेन किलोमीटर, तो हंड्रेड यूनिट की बराबर की जो वैल्यू आएगी वो कितना आ जाएगा टेन किलोमीटर, या we can say ten thousand metre, है ना। तो हंड्रेड मीटर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दिस मच, हंड्रेड मीटर की वैल्यू दिस मच, यानी हंड्रेड यूनिट की वैल्यू अगर, अ, थाउजेंड मीटर, टेन थाउजेंड मीटर है तो वन यूनिट की वैल्यू हंड्रेड मीटर हो जाएगी, है ना। अब ए ने अगर सी को हराया है तो कितने यूनिट से हराया है, देखो दोनों का डिफरेंस देखो कितना है, नाइनटीन, नाइनटीन है ना, तो नाइनटीन से मल्टीप्लाई दिस साइड और नाइनटीन से मल्टीप्लाई दिस साइड, तो our answer will be nineteen hundred metre, यानी वन पॉइंट नाइन किलोमीटर से इसने इसको हराया है दोस्त। बुझे? ये करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में, एक अलग से फिगर बनता है, एक अलग से फिगर बनता है और फिर आंसर आता है कंबाइन करके, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था हमने, अलग से फिगर बनाया था फिर कंबाइन किया था रेशियो। ऐसे कभी गलत ही नहीं होगा यार। अब ये कंसेप्ट की कमी है कि नहीं है, इसीलिए तो ये बैच जरूरी भी है। हालाँकि लोग कम है इसमें, लेकिन सीखेंगे कितना ये भी तो देख लो आप। चार क्वेश्चन हो गए। You know what, ये क्वेश्चन काय में आया है बताऊँ मैं? ये क्वेश्चन है कैट 2017 का, कैट 2017। फिगर से ही बनेंगे ये क्वेश्चन, हमेशा फिगर से ही अच्छे बनते हैं। और कैट 2017 का क्वेश्चन है ये, आप लोग सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएगा ये क्वेश्चन गूगल पे। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, In a mile race, in a mile, एक माइल, दो mile, three mile, four, five, six, mile बोलते हैं, मील बोलते हैं, हिंदी में तो मील बोलते हैं जहां तक मुझे पता है, इंग्लिश में माइल ही बोलते हैं इसको, है ना। मेरा प्रोनाउंसिएशन सही है गलत है कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे फटाफट से। हाँ, so in a mile race A can be given a start of 128 metre, है ना। तो एक माइल की रेस है हमारी, पूरी रेस कितने माइल की है? Starting point to finishing point, और ये रेस है हमारी वन माइल की, वन माइल की रेस है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि एक माइल में कितने मीटर है, तो डरना नहीं है, एग्जामिनर देगा। क्यों मीटर में देगा? क्योंकि A can give B a start of 128 metre, A can be given, <laughs> English अच्छी नहीं होगी तो दिक्कत हो जाएगी, इंग्लिश गड़बड़ तो सब कुछ गड़बड़। A can be given a start of 128 metre by B, यानी ए को स्टार्ट मिला है, बी भागेगा यहां से और ए भागेगा लगभग लगभग 128 मीटर यहां से। बुझे? This is 128 metre, got it? हाँ है ना, ए को स्टार्ट मिला है। A can be given a start of 128 metre by V, B, okay. If B can give C a start of 4 metre, अब बी ने सी को स्टार्ट दिया है 4 मीटर का, यहां पे 128 मीटर का है और सी को वो स्टार्ट दे रहा है, यहां पे लगभग लगभग हमारा सी रहेगा और ये 4 मीटर का स्टार्ट दे दिया। थोड़ा सा इसको साफ सुथरा लिखता हूं मैं, ये 128 मीटर है, ध्यान रखिएगा मीटर, और नीचे जो ट्रैक है वो पूरा हमारा एक माइल का है, ठीक है। तो सी हमारा लगभग लगभग, अब इतना तो नहीं होगा लेकिन हम तो यार फिगर में लगभग बना सकते हैं ना, तो यहां से यहां तक ये 4 मीटर का इसने इसको क्या दे दिया, मीटर का है ये भी, और ट्रैक जो है वह पूरा वो कितने का है, 1 माइल का, ठीक है। फिगर समझ में आ गया ना। तो A can be given a start of 128 metre by B, A को जो बी से स्टार्ट मिला है वो 128 मीटर का मिला है, जबकि B can give C a start of 4 metre, तो यानी कि सी को जो बी ने स्टार्ट दिया है वो 4 मीटर का दिया है। इन अ 100 मीटर डैश, अब ये क्या है भाई, 100 मीटर डैश क्या आ गया ये, कोई बता पाएगा? What is the meaning of 100 metre dash? ये 100 मीटर डैश क्या है, सोचो, बताइए। इसका मतलब समझ में आ रहा है? इसका अलग से डायग्राम बनेगा? नो, इसका अलग से डायग्राम नहीं बनेगा। सोचो, दिमाग लगाओ।
हम्म हम्म हम्म। सोचो। हंड्रेड मीटर डैश का मतलब हो गया कि अगर मान के चलो ए अगर ए और बी की बात करता हूँ मैं, ठीक है? ए एंड बी की बात करता हूँ, इस क्वेश्चन को भूल जाओ। ए और बी छोड़ो, एक्स और वाई की बात करता हूँ। अगर एक्स एंड वाई की बात हो रही है और एक्स इसको दे रहा है स्टार्ट कितने का? स्टार्ट दे रहा है फोर मीटर का इन अ हंड्रेड मीटर डैश। इसका मतलब एक्स ने इसको क्या दिया है? इजाज़त दी है कि तुम जाके दौड़ो आगे जाके। लेकिन अगर मैं सौ भागूँगा तो तुम 96 भागोगे। क्यों? मैंने फोर मीटर का तुमको क्या दिया था? स्टार्ट दिया था। लेकिन इन अ हंड्रेड मीटर डैश मतलब जब मैं सौ भाग जाऊँगा ना, उसके बाद तुमको इजाज़त दूँगा मैं। बुझे? ये कहानी है। बुझे? क्लियर हुआ? ये क्लियर हुई चीज़? समझ में आया? तो इसको थोड़ा सा साइड में रखिएगा, इसको दिमाग में रखिएगा अपने, ठीक? अब देखो क्वेश्चन थोड़ा सा और आगे पढ़ते हैं हम लोग। आगे क्या है? आगे हमसे बोलता है then who out of A and C will win a race of one and half mile. One and half mile का मतलब वन एंड हाफ़ माइल। इतनी रेस में कौन विनर होगा and what will be the final lead given by the winner to the loser. तो जो भी हमारा विनर होगा वो कितनी ज़्यादा लीड पे होगा उस समय लूजर से, यानी कितना ज़्यादा आगे होगा उस समय वो लूजर से। So one mile is equals to sixteen hundred metre. सबसे पहले तो इसे लिख लो। तो माइल वाली चीज़ें पूरी की पूरी समाप्त करता हूँ। तो इन अ माइल रेस, एक माइल की रेस में, यानी कि ये सिक्सटीन हंड्रेड मीटर की रेस हो गई, करेक्ट है। अब चल रहा है बढ़िया क्वेश्चन, अब क्वेश्चन चल रहा है बढ़िया, ठीक। अब सबसे पहले हम लोग बात करेंगे सिर्फ़ ए और बी की। पहले ए और बी की बात करेंगे, फिर उसके बाद मैं सी को इन्वॉल्व करूँगा इसमें, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगा। सो, अगर मैं बात करूँ तुमसे कि 100 सॉरी 1600 मीटर की रेस है, जिसमें से बी जो है वो पूरा कवर करेगा और ए कितना कवर करेगा? ए कवर करेगा सिर्फ़ ये वाला पार्ट जो कि बचेगा 1600 माइनस 100, 1500 माइनस 28 यानी कि 72, यानी 1472 मीटर कौन कवर करेगा? ए कवर करेगा। डन। तो बस यहाँ से मुझे बता दो ए और बी की डिस्टेंस का रेशियो कितना आ गया। तो ए ने कवर करी है सर पूरी 1600 और बी ने कवर करी है सर, मतलब sorry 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 A ने कवर करी है 1472 और बी ने कवर करी है सर आ, पूरी यानी 1600। तो यहाँ से रेशियो कितना निकलेगा? फोर से कट कर सकते हैं इसको, और फोर से तो कट हो ही जाएगा। और किससे कट हो रहा है? एट से कट हो रहा है क्या? एट से भी कट हो सकता है। एट टू जा कट हो रहा है, हाँ एट से कट कर लेते हैं पहले।
एट से दिस इज 200 टाइम और एट से दिस इज हमारा एट वन जा एट बचेगा सिक्स, तो एट वन जा एट बचेगा सिक्स, तो सिक्स यानी कि एट एट जा सिक्सटी फोर, एट फोर जा टू से और कट हो रहा है, और किसी से कट हो रहा है, फोर से कट हो रहा है, फोर से this is two time, sorry four से दिस इज हमारा four time and this is four से फोर टाइम सिक्स टाइम, और फोर से दिस इज हमारा फिफ्टी टाइम, टू से फिर से कट हो रहा है भाई, टू से दिस इज 23 एंड टू से दिस इज 25, तो इनका रेशियो आ गया 23 रेशियो 25, ए और बी का डिस्टेंस का रेशियो, बुझे, ए और बी का 23 रेशियो 25 आएगा, ना कि 25 रेशियो 23, ये ध्यान रख लो बस। ये ए के लिए है और ये बी के लिए है, ये उल्टा मत कर देना, गलती हो जाएगी, ठीक। अच्छा, अब आ जाओ बी और सी के लिए जो कहानी चल रही थी। अब बी एंड सी के लिए एक अलग ही कहानी चल रही थी, उसमें स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं है, उसमें कुछ अलग ही कहानी चल रही है। क्या कि B can give C I start of 4 metre in a 100 metre dash, यानी कि बी सी को स्टार्ट दे रहा है ना, और अगर बी सी को स्टार्ट दे रहा है तो अगर बी ने सी को स्टार्ट दिया तो कौन कितना भागेगा मुझे तो ये बताओ, सोचो कौन कितना भागेगा। अब ये डैश वाली कहानी समझिएगा बहुत ध्यान से। डैश को तुम ऐसे समझ सकते हो कि अगर मैं हर 100 मीटर पे तुम्हें चार मिनट, अ, चार मीटर का क्या देता हूं, डैश देता हूं, यहां से जो इनका रेशियो निकलेगा वो रेशियो निकलेगा इनकी स्पीड का या टाइम का। सोचो, सी पहले भागेगा, अगर सी पहले भागेगा और तब भी अगर बी जीत रहा है, यानी स्पीड किसकी ज्यादा है, बी की या सी की? डैश समझ में नहीं आ रहा, देखो डैश समझाता हूं। एक क्वेश्चन तुमने पढ़ा होगा स्पीड टाइम डिस्टेंस में, पता नहीं तुम लोग ने पढ़ा या नहीं पढ़ा, मैं बताता हूं। एक क्वेश्चन तुमने पढ़ा होगा कि, आ, खरगोश का एक, आ, मतलब एक खरगोश होता है रैबिट, और एक होता है तुम्हारा टर्टल। तो इसमें कहानी क्या होती है, मतलब कहानी तो आपने काफी सुनी होगी, बट इसमें जो क्वेश्चन बनता है ना, वो क्वेश्चन क्या बनता है कि इसके 4 कदम बराबर इसका एक कदम। पढ़ा ये चीज, हाँ या ना? ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान होगी कि इसके 4 कदम बराबर इसका एक कदम, मतलब स्पीड किसकी ज्यादा हो गई, इसकी ज्यादा हो गई ना। ये 4 कदम चलेगा उतने में ये एक कदम चलेगा, मतलब उतने टाइम में, है ना, उतने टाइम में, जितने टाइम में ये 4 कदम चलेगा उतने टाइम में ये एक कदम चलेगा, यानी इनका टाइम क्या हो गया, सेम हो गया ना, है ना। अगर ये एक सेकंड में 4 कदम चल रहा है तो ये एक सेकंड में एक कदम चलेगा, तो टाइम इनका क्या हो गया, सेम हो गया ना। और जब भी टाइम हमारा सेम हो जाता है तो क्या क्या होता है, स्पीड का जो रेशियो होता है वही हमारा डिस्टेंस का रेशियो होता है।
बुझे? जो स्पीड का रेशियो होता है वही हमारा डिस्टेंस का रेशियो होता है। तो ये डैश जो है ना, ये वही है, बुझे? यानी कि उसने 4 मीटर का क्या दे दिया, उसे स्टार्ट दे दिया। मतलब कि आप 100 भागो, मैं 96 भागूँगा, बुझे? आप 100 भागो, मैं 96 भागूँगा, ऐसा। Got it? तो बी और सी का यहाँ से जो डिस्टेंस का रेशियो निकलेगा वही हमारा इनका स्पीड का भी रेशियो निकलेगा। मतलब बी एंड सी का जो यहाँ पे डिस्टेंस का रेशियो निकलेगा वही हमारा स्पीड का भी रेशियो निकलेगा, और वो क्या निकलेगा, 96 रेशियो 100। क्लियर हुआ? क्योंकि 100 पे ही दे रहा है ना वो। तो इसको अगर मैं कट करता हूँ तो 4 से कट करूँगा तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, 4 से कट करने के बाद ये आ जाएगा तुम्हारा कितना, हम्म, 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 24, और ये आ जाएगा 25। क्लियर है? लेकिन कौन बी कौन सी, कौन बी कौन सी, कौन स्टार्ट दे रहा है? जो स्टार्ट दे रहा है वो कम भागता है ना। जैसे मान के चलो अगर ए ने बी को स्टार्ट दिया, ए ने बी को स्टार्ट किया तो ऑब्वियस सी बात है बी यहाँ से भागेगा तो इसकी डिस्टेंस कम होगी, इसकी एक्स है तो इसकी एक्स से ज्यादा होगी डिस्टेंस पूरी। तो अगर यहाँ भी देखूँ तो बी ने स्टार्ट दिया था ना, तो बी की डिस्टेंस कम होगी या बी की डिस्टेंस ज्यादा होगी? ऑब्वियस सी बात है बी की ज्यादा होगी, सी की कम होगी। तो बी की ज्यादा होगी, सी की कम होगी। ये कहानी है, समझ में आया? तो अगर मैं इसको बी रेशियो सी लेता हूँ ना, तो इसको मैं 100 रेशियो 96 बोल सकता हूँ, अगर सीक्वेंस में लेना चाहते हो तो। क्लियर हुआ? तो ये हमारा आ जाएगा 25 रेशियो 24 बी सी। ठीक है, यही डिस्टेंस यही स्पीड, बुझे? क्लियर हुआ? ओके, तो यहाँ पे इनकी डिस्टेंस का रेशियो कितना था ये, यहाँ पे इनकी डिस्टेंस का रेशियो कितना है ये। अब इनकी डिस्टेंस में अगर मैं बी देखूँ तो 25 आ रहा है, बी देखूँ तो 25, तो एबीसी का जो रेशियो आएगा कंबाइंड रेशियो वो कितना आ जाएगा, 23 रेशियो 25 रेशियो 24। डन। अब मुझे बताओ कि अगर इनका ये डिस्टेंस का रेशियो है तो जीता कौन? बताओ फटाफट से, जीता कौन? कौन जीतेगा? हम्म, बताइए जल्दी से, कौन जीत रहा है यहाँ पे? जो ज्यादा डिस्टेंस भाग रहा है वो जीत रहा है, जो कम डिस्टेंस भाग रहा है वो जीत रहा है। हमें यही तो बताना है। And what will be the final lead given by the winner? तो who is the winner? Who is the winner? B is the winner ना। क्यों? क्योंकि ए कवर करेगा 23 यूनिट, बी कवर करेगा 25 यूनिट और सी कवर करेगा 24 यूनिट। यही तो बोला गया है इधर पे, बताइए।
और इससे एक चीज और भी निकल के आती है, क्या निकल के आती है कि जो ए है वो हमारा सबसे फास्टर है या सबसे स्लोअर है? वो हमारा सबसे ज्यादा स्लोअर है, है ना। अगर स्पीड की बात करें, क्योंकि यही स्पीड का भी रेशियो होगा, जो डिस्टेंस का रेशियो है वही मैंने बताया ना, स्पीड का भी रेशियो होगा। यानी ए की जो स्पीड है, स्पीड के मामले में बी की स्पीड सबसे ज्यादा है, देन उसके बाद सी की स्पीड है और फिर उसके बाद ए की स्पीड है। ये इनकी स्पीड का रेशियो कुछ इस तरह से स्पीड में रिलेशन आएगा, है ना। तो बोला है and what will be the final lead given by the winner to the loser. तो विनर कौन है भाई? विनर है बी। कितनी रेस में, कितनी रेस में? वन एंड हाफ माइल। तो वन एंड हाफ माइल को क्या करोगे? One point five into sixteen hundred. Point हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, इसका डबल करेंगे, इसका हाफ करेंगे, इसका डबल होता है थर्टी और इसका हाफ होता है एटी, यानी कि ट्वेंटी फोर हंड्रेड मीटर की रेस में कौन विनर कौन लूजर। तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड मीटर बराबर ये पूरी की पूरी यूनिट। मुझे क्लियर हुआ? बताओ फटाफट से। बस हमें डिफरेंस निकालना है। कैसे डिफरेंस निकालोगे? किसके बीच में? विनर कौन है? विनर ये है। लूजर कौन है? लूजर ये है। कितना डिफरेंस है? टू यूनिट का। टू यूनिट की जो वैल्यू आएगी वही यहां पे लीड आ जाएगी और वही हमें पता पड़ जाएगा। विनर तो हमें पता पड़ गया बी है, लेकिन कितने डिस्टेंस से ये विनर है हमें ये निकालना है, कितनी डिस्टेंस से ये विनर है। तो उसके लिए क्या करोगे, ये पूरी की पूरी जो वैल्यू है ना इसका सम कर लो। कितना आ रहा है ये? आ, साठ हो गया ये, और ये बारह, यानी seventy two unit. Seventy two unit की वैल्यू कितनी हो गई? ट्वेंटी फोर हंड्रेड मीटर हो गई। तो ट्वेंटी फोर से ही कट कर लूं इसको, ट्वेंटी फोर से this is three time, twenty four से दिस इज हंड्रेड टाइम। तो वन यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? वन यूनिट की वैल्यू हो गई hundred by three metre. Okay, so ये विनर है, ये लूजर है। कितना यूनिट मैंने बताया था? टू यूनिट। तो टू से multiply this side and to से मल्टीप्लाई दिस साइड, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा? Two hundred metre upon three. और अगर माइल में आंसर निकालना है, बिकॉज पूरा का पूरा क्वेश्चन हमारा माइल में चल रहा है और ये ट्रैक भी माइल में ही दिया था, तो माइल में कैसे निकालोगे? इसको सिक्सटीन हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे हम लोग, तो हमारा माइल में आ जाएगा। गॉट इट और नॉट? बताइए फटाफट। क्लियर हुआ? बुझे? ये थी कहानी इसमें, और कुछ नहीं करना था इसमें। <clears throat> बाकी मीटर में भी आंसर छोड़ सकते हो आप लोग, माइल में निकालना है माइल में निकाल दो। अगला आ जाओ, अब सर्कुलर पे आ जाओ। सर इसके और क्वेश्चन, इसके और क्वेश्चन मैं करा तो दूं, लेकिन बात वही है ना, इसके क्वेश्चन मैं प्रैक्टिस के लिए दे दूंगा तुमको, क्योंकि यार देखो बैंकिंग में वैसे भी बहुत कमियां हैं ये क्वेश्चन, और अगर मैं बैंकिंग के क्वेश्चन कराने लग जाऊंगा वो इतने इजी हैं कि तुमको लगेगा कि यार हम तो सीख गए सब कुछ, और बाकी भी एग्जाम में बहुत कमी इसके क्वेश्चन आते हैं। तो जितने मैंने बताए ये बहुत ज्यादा ही बैंकिंग के हिसाब से तो ज्यादा ही है। सर्कुलर वाले पे आ जाते हैं, सर्कुलर में थोड़े से केसेस भी अच्छे हैं और क्वेश्चन भी अच्छे हैं। ओके।
चलिए तो <clears throat> पहला क्वेश्चन लगाता हूं। अभी तक आपने ये चीज पढ़ी, आपने लीनियर वाला जो भी पढ़ा उसमें आपने ये चीज देखी कि यहाँ पे आपको आ, कहीं भी रिलेटिव स्पीड का कहीं भी कॉन्सेप्ट लगा हो? सिर्फ और सिर्फ मैंने बताया था कि यहाँ पे सिर्फ आपका क्या लगा है, वही वाला कंसेप्ट जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, डिस्टेंस वाला, या फिर कोई स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट है उसका अलग। देखो स्पीड टाइम डिस्टेंस जैसा है तो, लेकिन थोड़ा सा अलग है। लेकिन सर्कुलर में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, वो है हमारा रिलेटिव स्पीड वाला कंसेप्ट। क्यों? क्योंकि जब हम सर्कुलर ट्रैक पे भागते हैं ना, जैसे मान के चलो ये स्टार्टिंग पॉइंट है, यहां से एक बंदा भाग रहा है और यहां से दूसरा बंदा भाग रहा है, ये ए भाग रहा है, ये बी भाग रहा है। अब ये फास्ट भागेगा तो ये वापस जब लौट के आएगा तो कहीं ना कहीं इसकी मीटिंग होगी, या स्टार्टिंग पॉइंट पे दोबारा से मीटिंग होगी, या बीच में कहीं ना कहीं इस वाले पॉइंट पे मीटिंग होगी। वो कब होगी? जब किसी एक की स्पीड दूसरे से ज्यादा होगी, है ना, तभी मीटिंग होगी। तो यहाँ पे ये दोनों सेम डायरेक्शन में है, यानी कि रिलेटिव मोशन, यानी कि रिलेटिव स्पीड लग जाती है। मान के चलो अगर अपोजिट डायरेक्शन में भी है तो ये यहां भागेगा, ये यहां, कहीं ना कहीं मीटिंग होगी, तो ये अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो यहाँ पे भी रिलेटिव स्पीड लगती है। तो सर्कुलर रेस करने के लिए हमें रिलेटिव स्पीड की जो नॉलेज है वो बहुत तगड़ी होना चाहिए। क्लियर हुआ? चलो देखते हैं भाई फिर क्या होता है सर्कुलर रेस में। तो सीधे क्वेश्चन से करेंगे क्योंकि क्वेश्चन में ही कंसेप्ट है सारे से, सारे के सारे जो कंसेप्ट है वो सीधे क्वेश्चन में ही है। तो हम सीधा क्वेश्चन करेंगे तो उसी से हमको सब कुछ समझ में आ जाएगा। हमें कुछ ऐसा स्पेशल इसमें सीखने की जरूरत है नहीं, क्योंकि मैंने बता दिया आपको इसमें रिलेटिव स्पीड लगती है, और रिलेटिव स्पीड अगर लगती है तो फिर तो वो तो हमने पहले ही सीखा हुआ है। तो क्वेश्चन में कैसे इसको यूज करेंगे बस वो सीखना है हमको। गॉट it? Okay, start करें। पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, वैसे तो इसमें कुछ ऐसा खास है नहीं। वही मैं बता रहा हूं ना, first meeting, second meeting, third meeting, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे इसमें। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। Two cyclist are participating in a race on a circular track of 400 metre circumference. Circumference जो है इसकी 400 मीटर की। अब सर्कमफ्रेंस क्या, यहां से अगर मैं स्टार्टिंग पॉइंट मानता हूं तो यहां से लेके दोबारा यहां तक अगर मैं आ जाऊंगा तो ये पूरी की पूरी जो डिस्टेंस है ट्रैक की वो कितनी है, 400 मीटर है। ये स्टार्टिंग पॉइंट है और यही फिनिशिंग पॉइंट है, यही स्टार्टिंग पॉइंट है और यही फिनिशिंग पॉइंट है। घूम के वापस यहीं पे आ जाओ, आप जीत जाओगे या हार जाओगे, पूछे। तो 400 मीटर जो है वो क्या है, पूरे डिस्टेंस है। तो मैं इसको लिख दूंगा, अब ऐसे मैं 400 नहीं बता सकता ना, ऐसे नहीं बता सकता मैं। तो 400 मीटर क्या है, रेसिंग ट्रैक की डिस्टेंस है।
ओके, आगे आ जाओ। White cycle at a speed of 5 metre per second while black cycle at a speed of 3 metre per second. तो यहाँ पे दो साइकिल है, एक है व्हाइट साइकिल और एक है ब्लैक साइकिल। अब हमें ये नहीं पता कि किस डायरेक्शन में ये जा रहे हैं। तो व्हाइट साइकिल की जो स्पीड है वो दी गई है इधर पे 5 मीटर पर सेकंड और ब्लैक साइकिल की जो स्पीड दी गई है वो दी गई है 3 मीटर पर सेकंड। ठीक है, आगे देखो, they start at the same point. अब सेम पॉइंट से स्टार्ट कर दिया इन्होंने, सेम पॉइंट से एट द सेम टाइम और सेम टाइम पे। मैंने क्या बताया था, रिलेटिव स्पीड कब लगती है हमेशा, जब सेम टाइम की बात होगी। इसलिए तो मैंने बताया ना कि यहाँ पर रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट आता है, लेकिन वो कब आता है, रिलेटिव स्पीड तो रिलेटिव स्पीड होती है, वो तभी होती है जब सेम टाइम पे दोनों ऑब्जेक्ट मूव करें। सिंपल सा समझ में आया? तो सेम पॉइंट से और सेम टाइम पे ये लोग चलते हैं and in the same direction, और ये सेम डायरेक्शन में ही चल रहे हैं, यानी कि अगर ये इस डायरेक्शन में है so this is also in this direction. अब सेम टाइम ने हमें ये चीज क्लियर कर दिया कि यहाँ पर रिलेटिव स्पीड लगेगी भाई साहब, है ना। तो रिलेटिव स्पीड अगर लगेगी सेम टाइम से सेम पॉइंट से और सेम डायरेक्शन में है तो रिलेटिव स्पीड निकाल ही लो ना। तो रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, सेम डायरेक्शन में दोनों का डिफरेंस हो जाता है, तो दोनों की स्पीड का डिफरेंस कितना हो जाएगा, 2 मीटर पर सेकंड। बुझे? अगर अपोजिट डायरेक्शन में होते तो 8 मीटर पर सेकंड, क्या फर्क पड़ता है, बुझे? अब आगे देखो, व्हेन विल दे, अब व्हेन विल दे के आगे दो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ए और question number B. Meet for the first time, अब ये पहली बार कब मिलेंगे, पहली बार ये कब मिलेंगे, हमें वो टाइम बताना है। तो क्या करोगे, रिलेटिव स्पीड से इनको भगा रहे हो ना, डिस्टेंस टोटल पता है ना, तो हमें टाइम निकालना है। और ये जो टाइम आएगा ना, ये इनकी फर्स्ट मीटिंग का टाइम आएगा। तो टोटल डिस्टेंस कितनी है ये और टाइम कितना है ये, मतलब स्पीड कितनी है ये, यानी 200 सेकंड बाद ये लोग पहली बार मिल जाएँगे। क्योंकि रिलेटिव स्पीड क्या कहती है, कुछ तुम चलो कुछ हम चलते हैं, और जहाँ हम मिल जाएँगे वही हमारा क्या होगा, मीटिंग पॉइंट होगा। तो वही तो हमें निकालना है कि meet for the first time, तो ये 200 सेकंड बाद कहाँ मिलेंगे, पहली बार मिलेंगे। Got it? ये हो गया ऑप्शन नंबर, मतलब क्वेश्चन नंबर ए का आंसर। अब आ जाते हैं भाई क्वेश्चन नंबर बी पे। तो क्वेश्चन नंबर बी क्या कहता है हमसे, क्वेश्चन नंबर बी कहता है meet for the first time at the starting point. मतलब अब ये क्या पूछ रहा है हमसे इधर पे, सोचो क्वेश्चन। अभी तो ये लोग 200 सेकंड बाद मिले। अब 200 सेकंड बाद अगर मैं तुमसे पूछूँ 5 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से अगर ये चलेगा तो इसने 200 सेकंड में कितनी डिस्टेंस कवर करी, आप बोलोगे सीधा सीधा सर इसने डिस्टेंस कवर कर ली होगी टू हंड्रेड इंटू फाइव, क्योंकि स्पीड इंटू टाइम, तो इसने 1000 मीटर कवर कर ली होगी। जबकि अगर मैं बात करूँ ब्लैक साइकिल की, तो ब्लैक साइकिल ने कितनी कवर करी होगी, 3 की स्पीड से 200 सेकंड ये चला होगा, यानी कि 600 मीटर। तो दोनों ने अलग अलग चली ना, मैंने क्या बोला था, कुछ तुम चलो कुछ मैं चलूँगा। तो पहली बार जब ये लोग मिले तो इन्होंने इंडिविजुअली इतनी इतनी डिस्टेंस कवर करी है, इसलिए तो हमने रिलेटिव, रिलेटिव स्पीड से पता किया ना कि कितने सेकंड बाद मिले ये लोग। लेकिन दूसरा क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, दूसरा क्वेश्चन कहता है कि आप फर्स्ट टाइम स्टार्टिंग पॉइंट पे कब मिले? अभी तो स्टार्टिंग पॉइंट पे नहीं मिले होंगे ना, ऑब्वियस सी बात है, ये अगर 1000 मीटर चल रहा है तो 400, 400, 400 लगभग कितनी बार भी इधर से निकला होगा, चक्कर खाए होंगे कितनी बार भी। फिर जाके पहला 400 ये आ गया, दूसरा 400 ये आ गया, और फिर यहाँ पे 200 व्हाइट यहाँ पहुँचा। और इसने सिर्फ चला था हमारा कितना, इसने चला था हमारा छह सौ, छह सौ चला, यानी 400 और ये 200 मिल गए ना इधर पे दोनों आगे। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट पे तो नहीं मिले, ये स्टार्टिंग पॉइंट पे तो नहीं मिले, ये मिले कहाँ पे, ये बीच में कहीं मिले। लेकिन दूसरा जो ऑप्शन नंबर बी है ना, जो क्वेश्चन नंबर बी है, उसमें पूछा जाता है meet for the first time at the starting point, कि स्टार्टिंग पॉइंट पे वो पहली बार कब मिलेंगे। क्लियर हुआ क्वेश्चन? स्टार्टिंग पॉइंट पे पहली बार कब मिलेंगे? ओके, तो देखो अब इसके लिए क्या करेंगे, व्हाइट साइकिल और ब्लैक साइकिल। व्हाइट साइकिल को स्टार्टिंग पॉइंट पे दोबारा वापस आने में कितना समय लगेगा? तो आप बोलोगे सर 400 की डिस्टेंस है और इसकी स्पीड है 5 मीटर पर सेकंड, तो इसको टाइम लगेगा सर 80 सेकंड्स लगेगा दोबारा से यहाँ पे आने में, मतलब पूरा एक चक्कर काटने में उसको 80 सेकंड लगते हैं। जबकि ब्लैक साइकिल की जो स्पीड है वो कितनी है, 3 मीटर पर सेकंड, और डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा है, इतनी। तो इसको दोबारा से यहाँ पे मतलब पूरा एक चक्कर काटने में कितना समय लगता है, इतना ही समय लगता है, क्योंकि इसको मैं कट नहीं कर सकता, इतने सेकंड लगते हैं। ये डिस्टेंस है, ये इसकी स्पीड है। तो व्हाइट साइकिल को स्टार्टिंग पॉइंट पे एक पूरा चक्कर लगाने में 80 सेकंड लगते हैं, और जबकि ब्लैक साइकिल को पूरा एक चक्कर लगाने में 40 बाई थ्री सेकंड लगते हैं। अब बोला जाता है कि ये पहली बार कब मिलेंगे, पहली बार कितने सेकंड बाद मिलेंगे। तो दोनों की जो टाइमिंग है ना, दोनों की जो टाइमिंग निकल के आई है इधर पे, दोनों की जो टाइम मैंने इंडिविजुअली निकाले हैं ना, इनका एलसीएम निकालना पड़ता है और एचसीएफ निकालना पड़ता है। बुझे? अब ये कॉन्सेप्ट जो है ना, इसको याद कर लेना, ये कॉन्सेप्ट जो है इसको याद कर लेना। अगर स्टार्टिंग पॉइंट पे तुमको मिलाना है ना तो कैसे मिलाएँगे, वो चीज ध्यान में सुनना बहुत ध्यान से। कैसे निकालेंगे फ्रैक्शन का एलसीएम और एचसीएफ मैंने आ, नंबर सिस्टम वाली क्लास में सिखाया था आपको, जिसमें मैंने एचसीएफ और एलसीएम सिखाया था। एक बार फिर से ए वाला पोर्शन समझ में आया आपको? ए वाला पोर्शन समझ में आया या नहीं आया मुझे तो ये बताओ। ए वाला पोर्शन समझ में आया? हाँ। बी वाला समझाता हूं। पहले मैंने निकाला क्या कि व्हाइट साइकिल को स्टार्टिंग पॉइंट यानी पूरा एक चक्कर लगाने में कितना समय लगा, तो पूरा चक्कर है कितने का, 400 मीटर का। व्हाइट साइकिल की स्पीड कितनी है, 5। डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या होती है, टाइमिंग होती है। तो एक चक्कर लगाने में, पूरा एक चक्कर लगाने में इसको 80 सेकंड लगते हैं, जबकि ब्लैक साइकिल को पूरा एक चक्कर लगाने में इतने सेकंड लगते हैं। क्यों लगते हैं? क्योंकि पूरी डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक की एक चक्कर की 400 मीटर है और इसकी स्पीड 3 है, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड ही तो टाइम होता है। तो ये दोनों की हमें क्या पता पड़ गया, एक एक चक्कर लगाने की टाइमिंग पता पड़ गई कि एक चक्कर ये इतनी देर में लगाएगा और ये इतनी देर में लगाएगा। समझ में आ रहा है?
डन। अब सुनना बहुत ध्यान से, ध्यान से सुनोगे सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। अब मैं अगर यहां से एक चक्कर लगाता हूं और यहां पे पहुंच जाता हूं डब्ल्यू, मैं डब्ल्यू हूं, मैं यहां से यहां तक पहुंचता हूं, मुझे 80 सेकंड में मैं यहां पहुंच जाऊंगा, 80 सेकंड में पहुंच जाऊंगा। लेकिन कहीं ना कहीं अगर मैं इसको कट करता हूं ना तो ये वाली वैल्यू मेरी कितनी आ रही है, 130 समथिंग आ रही है, 133 समथिंग आ रही है। तो बी को यहां तक पहुंचने में, यानी ब्लैक साइकिल को यहां तक पहुंचने में 133 सेकंड लगेंगे, और जब तक मैं आगे पहुंच चुका हूं, यानी मैं तो यद्र पे से नहीं मिल पाऊंगा। और फिर दोबारा जिसे जब मैं यद्र पे आऊंगा तब भी पीछे रह गए होंगे कहीं। तो स्टार्टिंग पॉइंट पे हमें मिलाना है, कितने सेकंड बाद ये मिलेंगे, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है वो समझ लो। स्टार्टिंग पॉइंट पे फर्स्ट टाइम मिलने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, meet first time at starting point. ये कंसेप्ट ये याद कर लेना, ये क्यों होता है ऐसा वो भी मैं बता दूंगा। हालांकि पहला चक्कर घूमा 80 सेकंड लगे डब्ल्यू को, दूसरा घूमेगा 160 सेकंड, दूसरा चक्कर 160 सेकंड में यहां आ जाएगा, जबकि पहला चक्कर इसको लगेगा कितना 133 सेकंड, दूसरा चक्कर एक और 133 सेकंड, यानी 236, टू, 266। तो ऐसे ऐसे चक्कर काटते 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 कितने सेकंड तक मैं इनको चक्कर घलवाऊं, कितने सेकंड तक इनको चक्कर घलवाऊं कि ये मेरे यहां पे स्टार्टिंग पॉइंट पे मिल जाए। सुनना बहुत ध्यान से, कितने ऐसे चक्कर लगवाऊं, कितने सेकंड तक चलवाऊं इनको, ये मैं बताना चाहता हूं। इसके लिए जो हमारा कंसेप्ट है वो क्या है, LCM of time upon HCF of time. बस ये कंसेप्ट है, खटक सीना से आंसर आएगा, समझ रहे हो, एक नंबर आंसर आएगा इसका। और अगर ये नहीं लगाना है तो मैं बताता हूं इसके पीछे का लॉजिक। अगर लॉजिक से करना चाहते हो तो मैं लॉजिक से बता देता हूं। लॉजिक से कैसे करोगे, पहला चक्कर लगाया मुझे 80 सेकंड लगे डब्ल्यू को, दूसरा चक्कर लगाया एक और 80 लगे, तीसरा चक्कर लगाया एक और 80 सेकंड लगे, चौथा चक्कर लगाया एक और 80 सेकंड लगे, पांचवा चक्कर लगाया एक और 80 सेकंड लगे। ठीक है, सुनते जाना, छठवां चक्कर, सातवां चक्कर, आठवां चक्कर। तो डब्ल्यू को अभी मैं सिर्फ और सिर्फ इतने चक्कर लगवा रहा हूं जिससे इनको 400 सेकंड लग चुके हैं। सुनते जाना, पांचवें चक्कर में, यानी डब्ल्यू के 5 चक्कर में 400 सेकंड लगते हैं। डन, सुनते जाना। अब लगाते हैं बी का चक्कर। पहला चक्कर इन्होंने लगाया 133, दूसरा चक्कर लगाया 133, तीसरा चक्कर 133, और टोटल अगर हम करेंगे, क्योंकि इसकी जो टाइमिंग है ना वो इतनी है, अगर मैं 133 नहीं लिखूंगा इधर पे तो मैं क्या करूंगा, 400 अपॉन 3, 400 अपॉन 3 और 400 अपॉन 3, है ना। तो तीन चक्कर मैं लगाऊंगा इसके, तीन चक्कर जब मैं लगाऊंगा तो मैं पहुंचूंगा यहां पे, तीन चक्कर के बाद 400 सेकंड में चल लूंगा, जो कि टाइमिंग मेरे पास पहले से थी, मतलब जो डिस्टेंस है तीन चक्कर में।
अब तीन चक्कर में लगा तो रहा हूं, जब मैं तीसरे चक्कर पे आऊंगा, मैं, मुझे पता नहीं वो उधर पे मुझे डब्ल्यू मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मुझे तो मिलना है उससे। तो जब ये वाली चीजें ऐसी फ्रैक्शन में आ जाती है ना, तब दिक्कत हो जाती है हमको दोस्त, हमको तब दिक्कत होती है जब ये फ्रैक्शन में चीजें आ जाती हैं, बुझे? तब हम लगाते हैं क्या, एचसीएफ और एलसीएम का जब हम यूज कर लेते हैं, ये सर्कुलर में सबसे खतरनाक चीज हो जाती है। ओके, मैं एक टेबल इसकी फॉर्म करवाता हूं आपको, एक टेबल बनवाता हूं इसकी, कहां बनवा दूं, यहां बनवा देता हूं, ठीक है। मेरे पास एक जगह है ना, यहां टेबल बना देता हूं जिससे आपको हमेशा के लिए याद रहेगा ये चीज, ठीक है। देखो दो ऑब्जेक्ट हैं, A and B running in same direction, ये सर्कुलर के लिए बनेगा लेकिन, ठीक है। और दूसरा कंडीशन क्या हो सकती है, A and B running in opposite direction. तो टेबल क्या बना रही है उसको देखना बहुत ध्यान से, जो टेबल बन रही है वो बनाता हूं मैं। चलो देखो, सबसे पहले अगर मैं बोलूं meet for the first time, अब ये meet for the first time कहीं भी मिल जाओ, कहीं भी मिल जाओ इन द सेंस जो अभी हमने क्वेश्चन किया ये वाला, ये वाला कहीं भी मिल जाओ, सीधा डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड, ये हमारा टाइम निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड यानी जो भी टोटल तुम्हारी डिस्टेंस है ट्रैक की, ट्रैक यानी कि जो भी तुम्हारा पूरा ट्रैक है उसकी डिस्टेंस अपॉन तुम्हारी रिलेटिव स्पीड, जो कि क्या आती है, distance upon difference of A की स्पीड और बी की स्पीड, यही आती है। डिफरेंस ही तो आता है रिलेटिव स्पीड में जब वो दोनों सेम डायरेक्शन में होते हैं, यहाँ सेम है ये अपोजिट है, है ना। तो इसमें फॉर्मूला क्या बनेगा, डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड, लेकिन जब ये अपोजिट डायरेक्शन में तो क्या होते हैं, distance upon speed of A plus speed of B. Clear है, ये वाला पॉइंट तो क्लियर है, meet for the first time, और ये कहीं भी मिलना है, जरूरी नहीं है स्टार्टिंग पॉइंट में मिलना है, ठीक। अब आ जाओ यहां पे, meet at the starting point, और ये भी हमारा कैसा, स्टार्टिंग पॉइंट पे तो मिल रहे हैं, but for the first time, got it. ये भी स्टार्टिंग पॉइंट में मिल रहा है, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट पे पहली बार मिलना है इनको, ये तो कहीं भी मिल रहे थे, ये एनीवेयर, ये एनीवेयर वाली कंडीशन है, बट ये हमारी स्टार्टिंग, मतलब स्टार्टिंग पॉइंट में मिलना है, वो भी पहली बार मिलना है। तो इसके लिए क्या लगाएंगे हम लोग, ध्यान से सुन लेना, बिल्कुल तगड़ा बता देता हूं मैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है।
एलसीएम ऑफ, एलसीएम किस चीज का निकालना है वो देखिएगा अब आप। LCM of distance upon A की स्पीड एंड डिस्टेंस अपॉन बी की स्पीड, चलेगा? क्लियर है? कोई दिक्कत? एलसीएम ऑफ ए की, एलसीएम ऑफ डी की स्पीड, डी अपॉन मतलब डिस्टेंस अपॉन ए की स्पीड एंड डिस्टेंस अपॉन बी की स्पीड। और ये डिस्टेंस क्या है? ये डिस्टेंस है जो रेसिंग ट्रैक है आपका। बताइए कोई दिक्कत? और अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो LCM of distance upon A की स्पीड एंड डिस्टेंस अपॉन बी की स्पीड। तो फिर सर आप अभी एचसीएफ क्यों बता रहे थे उसमें? क्योंकि उसको मैंने कंबाइंड कर दिया था। फिर फ्रैक्शन का जो एलसीएम निकालते हैं हम लोग, उसमें कंबाइन करके कैसे करते हैं? फ्रैक्शन का एलसीएम और फ्रैक्शन का एचसीएफ बहुत अलग तरीके से निकलता है। अगर मैं एक्स अपॉन वाई का फ्रैक्शन का सीधा एचसीएफ पूछूँ तुमसे तो तुम क्या करोगे? इसका न्यूमरेटर का एचसीएफ और इसका एलसीएम, यही करते हो ना, दो अलग अलग फ्रैक्शन होते हैं। तो यहाँ पे जब ये डिस्टेंस और स्पीड और डिस्टेंस और स्पीड जो होती है ना, ये भी हमारा एक तरह से फ्रैक्शन होता है, इसलिए मैं इसको अलग अलग कर रहा था, लेकिन हम लोग ऐसे भी इसको कर सकते हैं। करेक्ट है? अब भूलोगे? भूलोगे क्या? अब आ जाओ। अब ये जो क्वेश्चन हम लोग कर रहे थे, अब ये दोनों में सेम है, ध्यान रखिएगा, ये दोनों में सेम है। ये है meeting for the first time anywhere और ये है meeting at the starting point for the first time. Okay, अब इस क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मुझे क्या करना था, meeting for the first time at the starting point, तो मैं क्या करूँगा, एलसीएम ऑफ डिस्टेंस, ट्रैक की डिस्टेंस कितनी है 400 अपॉन ए की स्पीड, ए की स्पीड कितनी है, इसको हटा देता हूँ मैं, मुझे टाइमिंग नहीं चाहिए, मुझे टाइमिंग नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ इनकी स्पीड चाहिए। ए की स्पीड कितनी है और बी की स्पीड कितनी है, मतलब ए यानी कि इसकी स्पीड कितनी है 5 मीटर पर सेकंड और इसकी स्पीड कितनी है 3 मीटर पर सेकंड। तो इसकी स्पीड कितनी हो गई 5 मीटर पर सेकंड, और इसका एलसीएम चाहिए किसके साथ, 400 अपॉन किसके साथ, 3 मीटर पर सेकंड। चलेगा, इनका एलसीएम चाहिए, बोलो फटाफट से हाँ या ना। अब इनका हमें क्या चाहिए, एलसीएम चाहिए। अब एलसीएम कैसे होता है, एलसीएम निकालने के लिए पहले जो कट रहा है उसको कट कर दो, इसलिए मैंने टाइमिंग निकाल लिए थे इसके, इसलिए मैंने टाइमिंग निकाल लिए थे, और वो कितने आए थे, 80 आया था और ये इतना ही आया था। तो एलसीएम में पहले जो कॉमन दिखता है ना उसको कॉमन ले लो। अब एलसीएम फ्रैक्शन का जो होता है ना वो ऐसे निकलता ही नहीं है, इसलिए तो मैं बता रहा हूँ। अब ये फ्रैक्शन ही तो है एक तरह से, अगर आप देखोगे तो फ्रैक्शन नहीं है क्या ये, हाँ है ना। अगर मैं 5 से इसको कट कर देता हूँ तो ये मेरे पास कितना आ जाएगा, 80 अपॉन 1 एंड 400 अपॉन 3। क्या ये फ्रैक्शन नहीं दिख रहे हैं तुमको? तो फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे निकलता है इसको मैंने बताया था, LCM of fraction and HCF of fraction एलसीएम जो होता है फ्रैक्शन का वो निकलता है LCM of numerator upon HCF of denominator, जबकि एचसीएफ ऑफ फ्रैक्शन का फॉर्मूला होता है HCF of numerator upon LCM of denominator. यही फॉर्मूला बताया था मैंने, नंबर सिस्टम किस किसने पढ़ा है बताओ मुझे, यही फॉर्मूला बताया था फ्रैक्शन के लिए, हाँ है ना। तो अब ये भाई फ्रैक्शन में तो है, अब इनका एलसीएम निकालना है मैं, तो एलसीएम अगर निकालना है मुझे तो सबसे पहले मैं न्यूमरेटर को देखूँगा, उनका निकालूँगा मैं एलसीएम। तो एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर, और न्यूमरेटर कौन कौन से है मेरे, न्यूमरेटर है मेरे 80 एंड 400, ठीक है। और एचसीएफ मैं निकालूँगा किसका, एचसीएफ ऑफ डिनोमिनेटर, और डिनोमिनेटर कितने हैं मेरे, 1 एंड 3। इन दोनों को अपॉन कर देंगे तो हमारा एलसीएम ऑफ फ्रैक्शन आ जाएगा जो कि हमें निकालना है, इन दोनों को अपॉन करने के बाद। तो 80 एंड 400 का एलसीएम कितना होता है बताओ, 80 एंड 400 का एलसीएम कितना होगा, ऑब्वियस सी बात है 400। और 1 और 3 का एचसीएफ कितना है, ये दोनों के दोनों कैसे नंबर हैं, ये दोनों के दोनों हमारे कंपोजिट नंबर है, कंपोजिट कह रहा हूं, को प्राइम नंबर है, और को प्राइम नंबर का जो एचसीएफ आता है वो 1 आता है। सो दिस इज 1, यानी कि पहली बार ये मीटिंग करेंगे 400 सेकंड में। कैसा लगा क्वेश्चन, कैसा लगा कंसेप्ट? नंबर सिस्टम नहीं पढ़ी होती तो आज ये समझ में ना आता, बुझे? नंबर सिस्टम नहीं पढ़ी होती अगर तो आज ये समझ में आ ही नहीं आता कैसे भी करके। तो दोनों बैच क्यों जरूरी है, इसलिए जरूरी है। वहाँ पे जो सीख रहे हो ना, कहीं ना कहीं वो ऐसी जगह यूज हो रहा है तुम्हारा जो कोई कर ही नहीं पा रहा है, और ये क्वेश्चन लिटरली कोई नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि कंसेप्ट यही लगेगा इसमें। या तो फिर तुम काउंट करते रहो, काउंट करते रहो, कितने राउंड, कितने राउंड, कितने राउंड। अब काउंट तो कर नहीं सकते यहाँ पे, तो चलो तब भी 400 मीटर का ट्रैक था, और अगर ये ट्रैक बड़ा हो जाता तो, अगर ये ट्रैक 1780 मीटर का हो जाता तो 1780 बार काउंट करते क्या उसको? नहीं करते ना। तो ये है कहानी उसके पीछे। अगला क्वेश्चन आ जाते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है उसको देखो। अगला क्वेश्चन सेम वही है, पूरा का पूरा क्वेश्चन वही है, पूरा का पूरा। ब्लैक साइकिल की भी स्पीड वही है, व्हाइट साइकिल की भी स्पीड वही है, बस दिक्कत यह है कि इसमें अपोजिट है। तो अपोजिट में कोई दिक्कत थोड़ी ना है। डिस्टेंस कितनी है ट्रैक की, 400 मीटर। रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी भाई इन लोगों की, रिलेटिव स्पीड हो जाएगी, अब अपोजिट डायरेक्शन में है तो दोनों का सम 8 सेकेंड, रिलेटिव स्पीड यानी 8 मीटर पर सेकेंड, है ना। तो टाइम, कौन सा टाइम, पहली बार मिलने का time, meet for the first time. कहीं भी अगर ये मिल रहे हैं तो ट्रैक की डिस्टेंस अपॉन स्पीड ऑफ जो भी रिलेटिव स्पीड है 8, यानी कि 50 सेकंड्स में। ऑप्शन नंबर ए की वैल्यू तो 50 सेकंड्स आ गई। अच्छा, अब आता है बी का काम, और बी का काम है भाई तगड़ा। क्या हमें निकालना है, meet for the first time at the starting point. तो इसका क्या होता है question, LCM of fraction, LCM of what, distance upon ए की स्पीड, ए की स्पीड and distance upon B की स्पीड। फॉर्मूला वही है ना, चाहे तुम अपोजिट डायरेक्शन में जाओ चाहे तुम सेम डायरेक्शन में जाओ, तो इसका भी आंसर यही आने वाला है 400 सेकंड। हाँ या ना, भले ही मैं निकाल के बता देता हूं। तो यहाँ पे क्या करोगे तुम, डिस्टेंस रखोगे 400 अपॉन ए की स्पीड कितनी है 5 मीटर पर सेकंड, और यहाँ पे रखोगे क्या, डी यानी कि डिस्टेंस 400 है और बी की स्पीड यानी 3 मीटर पर सेकंड। दोनों वैल्यू अगर देखोगे तो यहाँ पे 80 टाइम कट जाएगा, फ्रैक्शन बचेगा कितना 80 अपॉन 1। एचसीएफ एलसीएम निकालोगे, एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर, इसका फॉर्मूला यही होता है फ्रैक्शन का, अपॉन एचसीएफ ऑफ डिनोमिनेटर। तो इनका एलसीएम कितना आ जाएगा 400 और इनका एचसीएफ कितना आ जाएगा 1, यानी 400 सेकंड। यही आंसर है। अब ये क्वेश्चन कैसे बन जाएगा अगर ये कंसेप्ट ही नहीं पता होगा तो। <clears throat> गलत कह रहा हूं या सही कह रहा हूं, सच बताना बिल्कुल, दिल पे दिल पे दिमाग रख के, सॉरी दिमाग पे दिल रख के, अरे नहीं यार दिल पे कुछ नहीं रख के बताओ, दिल पे हाथ रख के, दिल पे हाथ रख लेते हो, पहले चीरा लगाओगे आगे, फिर छाती फाड़ोगे, फिर हाथ रखोगे, मरना जाओगे क्या यार, इलॉजिकल बातें करते हो, मैथ पढ़ रहे हो यार। <laughs> अगला क्वेश्चन देखो। <clears throat> अब ये देखिए भाई, अब क्या क्वेश्चन है, अब थोड़ा सा अलग क्वेश्चन। क्या है भाई अलग क्वेश्चन? देखो कंसेप्ट से भरपूर था पहला दूसरा क्वेश्चन दोनों, था या नहीं था मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। कंसेप्ट से भरपूर था या नहीं, यही आएगा क्वेश्चन, इसके अलावा कुछ ना आ रहा भाई, यही क्वेश्चन आएगा तुम्हारा। पहले क्वेश्चन में दो क्वेश्चन थे और दूसरे क्वेश्चन में भी दो क्वेश्चन थे, तो टोटल चार क्वेश्चन, और ये आ गया हमारा पांचवा क्वेश्चन। पांचवा नहीं, पांचवा और छठवां, दो क्वेश्चन है इसमें भी। अब देखो इधर पे क्या है, प्री में आएगा ये, कभी नहीं आ सकता प्री में। प्री में अगर आएगा तो पहला वाला आएगा, ये वाला आएगा प्री में, ऑप्शन नंबर ए वाला। ये बी वाला एचसीएफ एलसीएम की नॉलेज है ही नहीं जिसे वो कैसे करेगा। इसे देखो, two runner run on a circular track of 600 metre. मैं बता सकता हूं तुमको, ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन है 2018 कैट। सीखने के लिए क्या दिक्कत है? अब इन दोनों में से कोई भी है, अपोजिट या सेम डायरेक्शन से फर्क नहीं पड़ता, इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन है। Okay, <clears throat> two runners run on a circular track of 600 metre, तो डिस्टेंस कितनी है भाई सर्कुलर ट्रैक की? 600 मीटर। ठीक है, आगे देखो, अगर मेंस में रेस का क्वेश्चन आता है, लीनियर वाले जो कराए हैं उससे आएगा, और इससे अगर कराएं तो इससे आएगा, इसके अलावा आ ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। कैट के क्वेश्चन कर रहे हो यार, और तुमको वो मैं बाद में बताता हूं कि ये कैट का क्वेश्चन है, पहले तो कर लो, पहले सीख लो, फिर बताऊंगा, नहीं तो सीखने का मन ही नहीं करेगा तुमको। बुझे?
तो 600 मीटर का भाई सर्कुलर ट्रैक है with a speed of 6 metre per second and 2 metre per second. तो पहले बंदे की जो स्पीड है वो कितनी है, 6 मीटर पर सेकंड, और दूसरे बंदे की जो स्पीड है जिसको मैंने बी बोल दिया उसकी स्पीड है 2 मीटर पर सेकंड। दोनों की स्पीड पता है हमको। आगे आ जाओ। They start at the same time and from the same point. वो सेम टाइम पे और सेम पॉइंट पे स्टार्ट करते हैं। सेम टाइम का मतलब क्या समझ में आता है? सेम टाइम का मतलब समझ में आता है कि यहाँ पे हमारी क्या लग रही है, बताओ जल्दी से फटाफट, क्या लग रही है यहाँ पे? एनीवन बताएगा कोई? <clears throat> हाँ जी, रिलेटिव स्पीड लग रही है। क्या लग रही है? सारे लोग नहीं बताते हो यार, मजा नहीं आता। कुछ लोग कमेंट करते हैं, कुछ लोग बैठे रहते हैं भाई, अच्छा लगता है ऐसे परेशान करने में अपने आप को। रिलेटिव स्पीड लगेगी, क्यों? क्योंकि सेम टाइम से ही तो पता पड़ता है रिलेटिव स्पीड लग रही है। और दो ऑब्जेक्ट है भाई, दो ऑब्जेक्ट है और रिलेटिव स्पीड तो लगेगी लगेगी, है ना। चलो भाई अगर ऐसा है तो आगे देखते हैं क्या कहानी है। And from the same point, ठीक है भाई, how many times they will meet before meeting again at the starting point including the last meeting. मतलब वो कितनी बार मिलेंगे। अब जैसे मान के चलो ये है बंदे यहां से स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्टिंग पॉइंट से, ये रहा ए और ये रहा बी, दोनों यहीं से भाग रहे हैं सेम टाइम पे सेम पॉइंट से। तो पहली बार मिलने के अलावा, अब जब स्टार्ट कर रहे हैं तो पहली बार मिल ही तो रहे हैं, वो साथ में तो खड़े है ना। तो उसने बोला है how many times will they meet before meeting again at the starting point. समझे? मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट से मिलने के बाद, मतलब अंतिम, अंतिम जो मीटिंग होगी ना, अंतिम मीटिंग, देखो इधर पे बोला भी गया है कि including the last meeting, last meeting जो होगी ना उसको भी काउंट करना है हमें। तो काउंट क्या नहीं करना है, काउंट क्या नहीं करना है, काउंट हमें क्या नहीं करना है। एक तो जब वो खड़े हैं वहां पे वो काउंट नहीं करना है, और जब ये फिर से स्टार्टिंग पॉइंट में मिलेंगे उसके पहले ये कितनी बार मिले हैं हमें ये काउंट करना है बस। समझ में आया क्वेश्चन? मतलब ये भाग रहे हैं इधर से ऐसे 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 भाग रहे भाग रहे भाग रहे भाग रहे भाग रहे, कितनी बार मिले? पांच छह बार मिल गए मान के चलो, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट में मिल गए ना, उसके पहले के ये जो पांच छह बार है उसके बाद अगर वो मिल रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं है। समझ में आया? क्लियर हुआ? ये है स्टार्टिंग पॉइंट और ये है ए और ये है बी। क्वेश्चन किसे समझ में नहीं आया मुझे बताना, मैं फिर इसको फिर से बताता हूं आपको। क्वेश्चन किसे समझ में नहीं आया? स्टार्टिंग पॉइंट पे मिलने पर या स्टार्टिंग पॉइंट पे फिर से मिलने पर, फिर से बोला है उसने, देखो how many times will they meet before meeting again at the starting point. Starting point पे एक बार जैसे अब, अब तो ये चल रहे हैं, अभी तो मिल ही रहे हैं ना स्टार्टिंग पॉइंट पे, अब ये घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट में मिल गए, मिल गए ना। अब उसके पहले मतलब स्टार्ट करने के बाद स्टार्टिंग पॉइंट के फिर से स्टार्टिंग पॉइंट पे मिलने के बीच में जो जितनी बार ये मिले हैं वो काउंटिंग हमें बताना है, और इंक्लूडिंग लास्ट मीटिंग, और लास्ट मीटिंग भी बताना है हमको। बुझे? अभी क्वेश्चन समझ में आ गया ना? बोलिए फटाफट बोलिए। तुम्हारे कौन, मुझे दिख नहीं रहा मैसेज कि तुम कर ही नहीं रहे मैसेज। भाई लगता मुझे दिख नहीं रहा तुम लोग के मैसेज। वही मैं बोलूं यार, मैं तुमको डांटता डांटता रह जाता हूँ, तुम लोग के मैसेज नहीं देखते, गलती मेरी है यार, तुम लोग की नहीं है। ओके, तो क्वेश्चन अब सच अच्छे से समझ में आ गया होगा। मुझे कमेंट ही नहीं दिख रहे थे तो मैंने दोबारा बता दिया, लेकिन समझ में आ गया होगा ना। अब ये होता है सबसे इजी टाइप का क्वेश्चन, मैं आपको बता दूं, ये सबसे इजी टाइप का सर्कुलर का क्वेश्चन होता है। एसएससी में एसएससी काफी यूज करती है इन क्वेश्चन को, बट यहाँ पे लैंग्वेज अलग है, यहाँ लैंग्वेज अलग है, वो काफी साधारण सी लैंग्वेज यूज करते हैं। तो बात होती है भाई क्वेश्चन नंबर ए की। तो क्वेश्चन नंबर ए बोलता है they run in the same direction. अगर ये दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में दौड़ेंगे, यानी ए बी सी साइड जा रहा है, बी बी सी साइड जा रहा है, अगर ये दोनों सेम डायरेक्शन में जाएँगे तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड होगी for the question number A, वो रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी इनकी? रिलेटिव स्पीड हो जाएगी सेम डायरेक्शन में कितनी हो जाएगी, दोनों का डिफरेंस, यानी सिक्स माइनस टू यानी कि four metre per second. Done हो गई, बताइए, ठीक है। अच्छा, अब पहली बार अगर ये लोग मिलते हैं, कहीं भी अगर मिलते हैं, कहीं भी पहली बार, meet for the first time, meet for the first time, अगर पहली बार ये लोग मिलते हैं तो कितने समय बाद मिलेंगे? कुछ नहीं करना है, डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड। कितने सेकंड बाद मिलेंगे? 150 सेकंड बाद, हाँ है ना, मिलेंगे। नाउ अब बात कर लेते हैं meet for the first time at starting point. समझते जाना, meet for the first time at starting point. अब स्टार्टिंग पॉइंट पे कैसे मिलेंगे? कुछ नहीं, वही जो पढ़ा था, वही जो पढ़ा था। अब पहले क्वेश्चन तक तो इजी था जो कि एसएससी वएसएससी सारे लोग पूछते हैं, लेकिन यहाँ जाके दिक्कत हो जाती है। Meet for the first time at starting point, तो क्या निकालेंगे हम लोग? एलसीएम ऑफ, एलसीएम ऑफ किसका किसका? डिस्टेंस अपॉन ए की स्पीड। तो डिस्टेंस अपॉन ए की स्पीड कितनी है? 400। याद क्यों आ रही भाई? डिस्टेंस कितनी थी? 600, और ए की स्पीड कितनी है? Four, six. And distance upon B की स्पीड, और वो कितनी है? 2। Got it. इसको कट कर सकते हैं हम लोग। ये कितना आ जाएगा? 100, और ये कितना आ जाएगा? 300। तो 100 और 300 का जो एलसीएम होता है वो कितना होता है? अब तो भाई न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर बचा ही नहीं ना, अब तो सिर्फ दो ही वैल्यू बची, एक 100 और एक 300। तो इन दोनों का एलसीएम कितना होता है? 300 सेकंड। इजी हो गया। स्टार्टिंग पॉइंट पे पहली बार कब मिलेंगे? 300 सेकंड में। क्लियर है?
अब स्टार्टिंग पॉइंट पे तो ये मिल गए। अब स्टार्टिंग पॉइंट पे जब ये मिल गए तो ये लास्ट मीटिंग हुई इनकी, यानी ये इनकी लास्ट मीटिंग हुई। तो एक बार ये मिले बीच में कहीं और एक बार मिले ये लास्ट में कहीं, लेकिन ऐसे नहीं निकलेगा ये चीज, ये चीज ऐसे नहीं निकलती है। अगर हमें नंबर ऑफ पॉइंट्स पता करना है ना उसके, या नंबर ऑफ टाइम उनके बारे में पता करना है कि कितनी बार वो मिले, है ना, तो हम कैसे करते हैं वो देखो। Number of times, number of times of meeting, अब जो इंग्लिश लिखी जाएगी वो मुझे नहीं पता, number of time of meeting अगर मैं पता करूँ तो कैसे मैं पता करूँगा? इसके लिए जो सबसे सटीक चीज होती है, यानी कि पहली बार जब ये स्टार्टिंग पॉइंट में मिले वो, और पहली बार कहीं और मिले थे वो, तो यानी कि कितनी मीटिंग हुई है, टू टाइम्स, एक बार बीच में कहीं, एक बार स्टार्टिंग पॉइंट पे, खत्म। अब ये वैल्यू ऐसी आ गई कि सीधी सीधी वैल्यू निकल गई वो। अगर कुछ उल्टी सीधी वैल्यू आएगी तो फिर उधर पे तुमको डिवाइड करा के ही निकालना पड़ेगा। बुझे? क्लियर हुआ? डन है। अब देखो जब दूसरा क्वेश्चन करूँगा ना, जब दूसरा क्वेश्चन बताऊँगा ना, तब देखिएगा। क्वेश्चन नंबर बी जो है ना उसको मैं यहाँ सॉल्व करता हूँ। अब क्वेश्चन नंबर बी में क्या है, अगर ये अपोजिट डायरेक्शन में जाएँगे तो इनकी रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, इनकी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी 8 मीटर पर सेकंड, 8 मीटर पर सेकंड, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में तो ऑब्वियस सी बात है ये, आ, जो इनकी स्पीड है वो सम हो जाएगी, है ना। तो meet for the first time anywhere, meet for the first time, meet for the first time इनका जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा आ, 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 डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव स्पीड। तो ये कितना आ जाएगा, 4 से this is 150 and 2 यानी कि 75 सेकंड्स में, 75 सेकंड में। लेकिन अगर मैं पूछूँ तुमसे at the starting point, meet first at starting point, तो वो कैसे निकालोगे? वही सेम प्रोसेस जैसे नीचे निकाला था, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ये 300 सेकंड, क्योंकि अपोजिट में हो चाहे सेम डायरेक्शन में हो, बात तो बराबर ही है। अब मैंने बोला है कि नंबर ऑफ मीटिंग्स कैसे निकलेगी, नंबर ऑफ मीटिंग्स, तो नंबर ऑफ मीटिंग्स के लिए क्या करोगे, स्टार्टिंग पॉइंट पे जितनी बार मिल रहा है वो उसका समय, और यहाँ पे जितनी बार मिल रहा है उसका समय डिवाइड कर दोगे, तो यानी 4 टाइम्स, है ना। तो ऑप्शन नंबर मतलब क्वेश्चन नंबर जो बी है उसमें 4 बार मिलेंगे ये लोग, 4 टाइम्स, और इस वाले में 2 टाइम्स। ये है भाई क्वेश्चन, बुझे? ऐसे होता है ये क्वेश्चन, ये बिल्कुल हाई लेवल हो जाता है। अगर ये, जो हमारा सेकंड वाला जो केस है ना, meet at the first time at the starting point, ये वाला केस अगर इंक्लूड हो रही है ना किसी भी चीज में, तो ये थोड़ा सा हाई लेवल हो जाता है। अदरवाइज एसएससी वाले या जो भी चीजें होती है ना, वो पहला वाला टाइप का क्वेश्चन पूछते हैं आपसे।
डिवाइड क्यों किया मैं बताता हूं। देखो डिवाइड इसलिए किया क्योंकि अगर मैं मान के चलो पहले जो स्टार्टिंग पॉइंट है उस पर मैं कितनी बार मिल रहा हूं, कितनी बार निकालना है ना मुझे। अभी तो मैंने ये देखा कि इतने सेकंड बाद मैं मिलता हूं, इतने सेकंड बाद, यानी कितने चक्कर खाली होंगे मैंने वहां तक पहुंचने के लिए। कहां गया मेरा पेन, मेरा पेन गड़बड़ हो गया भाई साहब फिर से आज, ये नहीं होना था यार। अच्छा चल गया। हाँ, तो यहां पे क्या बोला है कि जब वो पहले पॉइंट पे दोबारा, मतलब कितनी बार मिलते हैं, हमें कितनी बार निकालना है ना, तो 300 सेकंड तक भागते रहेंगे ये, 300 सेकंड, 300 सेकंड, 300 सेकंड, 300 सेकंड, 300 सेकंड, कितनी बार, कितनी बार निकालना है ना, तो 300 सेकंड भागे वो कब, जब वो फर्स्ट यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट में मिल रहे हैं, और 75 सेकंड भागे वो लोग कब तक, जब वो फर्स्ट टाइम कहीं और भी मिल रहे हैं। तो यहां से इसको जब हम डिवाइड करा देते हैं ना, तो हमारे पास वो टाइम्स निकल के आ जाता है, because second and second, that's why हमारे पास निकल के आता है 4 टाइम्स। ये बार, कितनी बार चक्कर खाए उन्होंने, कितनी बार चक्कर खाया, वो चक्कर खाने के लिए हम लोग ये डिवाइड करा रहे हैं। समझ में आया? चक्कर खाने के लिए। अरे thank you so much Nidhi. चलो, तो I think ये चीज भी क्लियर हो ही गई होगी आपको। और एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, और वो चीज ये है कि आज जो है हिंदी की क्लास में नहीं लूंगा, क्योंकि रीजन आपको पता है, इट्स 6:40 और 6:40 के अराउंड हम लोग हो चुके हैं, और, अ, मेरा पीपीटी नहीं बना है, तो उसके लिए माफी चाहूंगा। शायद मैं माफी के काबिल नहीं हूं, लेकिन मैं आपसे माफी चाहता हूं, प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा। कर सकते हो क्या मुझे माफ? लेकिन मैं कल इसकी क्लास जरूर ले लूंगा। जो आज की क्लास है, अब कल तो वैसे भी गैप रहेगी, तो मैं कल इसकी क्लास शेड्यूल कर दूंगा आपकी, है ना। क्योंकि आज सुबह से ही ना, बात यह है ना कि सुबह से ही काफी सारी चीज हुई है। देखो, geometry is new for all, आप सभी के लिए ज्योमेट्री न्यू थी, है ना। 3 बजे वाली क्लास आज लगा दी, पता नहीं मैंने क्यों लगा दी, मेरी क्या सद्बुद्धि थी। 3 बजे वाली क्लास लग गई। अब ये ज्योमेट्री वाली भी क्लास मैं नहीं छोड़ना चाहता था क्योंकि कंसेप्ट अच्छे थे उसके। एंड 5 पीएम पे भी एक ऐसा कंसेप्ट था जो कि टाइम लेता है, अगर मैं इसको भी जल्दी जल्दी खत्म करता तो I don't think आपको समझ में आता। तो मुझे लगा था कि मैं जल्दी कर लूंगा, लेकिन फिर जब मैं पढ़ाने लगा, यहाँ पे बैठा मैं आपके साथ में, तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार, इतना जल्दी नहीं कर सकते किसी चीज को। सर अभी ट्रेन वाले क्वेश्चन और बचे हैं ना, कल ट्रेन के कंसेप्ट पढ़ेंगे, बोट एंड स्ट्रीम के कंसेप्ट पढ़ेंगे। सर कुछ पूछना है पूछूं? बिल्कुल पूछ सकते हैं आप लोग। अच्छा एक क्वेश्चन और है, अरे वाह होमवर्क हो गया फिर तो।
होमवर्क हो गया, एक क्वेश्चन तो खुद से भी कर सकते हैं फिर हम। देखो अब इसमें ना सारे कॉन्सेप्ट लग जाएंगे। How many times will they meet again at the starting point if they cycle for the 15 minutes. बहुत सही, इसमें आप लोग कॉन्सेप्ट लगा सकते हैं अपना वाला जो मैंने सिखाया आपको। इसको करना, लेकिन आंसर किया करो, होमवर्क वाले क्वेश्चन किया करो, आप लोग करते नहीं हो बात अलग है, लेकिन किया करो, ठीक है। पूछिए क्या पूछ।